तो देखो शुरू में कुछ इंट्रोडक्शन है जिसमें बेटा charge के बारे में हम लोगों को कहानी जो है वो बताई गई है, है ना, कि भाई इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज वगैरह जो है वो अपन लोगों ने देखा है, बिजली चमकती है, है ना, बिजली चमकती है, इन सब चीज़ों को नोटिस किया गया। इसके कारण ही बेटा इलेक्ट्रिसिटी के बारे में दुनिया में चर्चा जो है वो शुरू हुई। इन्हीं सब चीज़ों को पहले ऐसा मानते थे कि भाई कोई हैवान वैवान होता है, है ना, कोई भगवान भगवान होता है, इस तरह से कुछ मान मून के लड़ाई झगड़ा करते रहते थे। बाद में पता लगा कि ये तो भाई एक ऐसा फिनोमिनन है जो कि अपन लोग इंसान लोग भी करवा सकते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें जो हैं यहाँ पर आपको बताई गई इंट्रोडक्शन के पार्ट के अंदर, ठीक है। सारा का सारा जो खेल है, सारी की सारी जो कहानी है बेटा, वो आप लोगों को यहाँ पर जो सुनाई गई है वो किसकी सुनाई गई है बेटा, charge के बारे में सारी की सारी चर्चा जो है वो असली में की गई है, ठीक है। जब भी हम लोग बेटा चार्जेस के बारे में बात करते हैं तो चार्जेस की खास बात क्या होती है कि charge जो है, अगर मैं उसके बारे में आपको प्रॉपर्टीज़ के बारे में बताऊं तो charge जो है उसको अपन लोग क्वांटाइज्ड जो है वो मान के चलते हैं, ठीक है। charge जो है उसको हमेशा क्वांटाइज्ड मान के चलेंगे। दूसरी बात, charge जो है उसका नेचर अगर हम लोग बात करें तो या तो बेटा पॉजिटिव होगा या फिर क्या होगा, नेगेटिव होगा। ये हम लोग बहुत अच्छे से जानते हैं कि पॉजिटिव पॉजिटिव नेगेटिव नेगेटिव आपस में हमेशा क्या करते हैं बेटा, रिपेल करते हैं। और वहीं अगर हम लोग बात करें पॉजिटिव नेगेटिव के कॉम्बिनेशन की तो यहाँ पर हमेशा क्या होता है बच्चों, अट्रैक्शन जो है वो होता है, ठीक है। असली में जो charge है उसके बारे में जब बात की जाती है तो हम लोग चार्जेस के लिए ऐसा बोलते हैं कि भाई ये कुछ नहीं होता, असली में it is either excess of electrons या फिर डेफिशिएंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। या तो बेटा इसमें एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है या फिर इलेक्ट्रॉन्स की क्या होती है बच्चों, डेफिशिएंसी होती है। या तो किसी बॉडी पे इलेक्ट्रॉन ज़्यादा होंगे, जब किसी बॉडी के ऊपर बेटा एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं तो हम उसको क्या बोलते हैं, नेगेटिवली charge है, ठीक है, हम उसको नेगेटिवली charge बॉडी जो है वो बोल देते हैं, ठीक है। और अगर किसी बॉडी पर डेफिशिएंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है तो हम उसे पॉजिटिवली charge बॉडी जो है वो सीधे सीधे बोल देते हैं, ठीक है। अब क्वांटाइजेशन की जहाँ पर बेटा बात आती है तो हम लोग ये मान के चलते हैं कि जो मिनिमम पॉसिबल charge होता है, है ना, जो आपका मिनिमम पॉसिबल charge है उसकी वैल्यू होती है बेटा ई, जो आपका इलेक्ट्रॉन का charge है वो, मतलब कि 1.6 point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलम, ठीक है। charge की यूनिट कूलम होती है, ये सब चीज़ें हम लोग जानते हैं। और इसी के थ्रू हम लोग क्वांटाइजेशन की जो कहानी है बेटा वो बोलते हैं, और बोलते हैं कि Q की जो वैल्यू है वो प्लस माइनस एन ई के बराबर होती है। N जो है बेटा वो नंबर ऑफ charge कैरियर्स है और E जो है वो आपके इलेक्ट्रॉन का charge, जिसकी वैल्यू हम लोग बहुत अच्छे से जानते हैं। तो N जो है वो हमेशा बेटा कोई इंटीजर होगा, N जो है it can not be a rational number, ठीक है। हम लोग n को हमेशा क्या मान के चलेंगे, इंटीजर मान के चलेंगे और उसी के हिसाब से वैल्यू लेंगे। मतलब one two three four five six ऐसा कोई नंबर होगा, डेढ़ दो, डेढ़ पौने दो, पौने चार, साढ़े पाँच, seven by three, seven by four, इस तरह का नंबर जो है वो एग्जिस्ट नहीं कर सकता, ये बात ध्यान रखना। ऑल्दो इसमें एनसीईआरटी में आपको क्वार्क्स के बारे में भी बताया गया है कि क्वार्क भी होते हैं, पर हम उसको कंसिडर करके नहीं कर चलते, हम लोग तो एक आइडियल केस लेकर चलते हैं कि जो सबसे छोटा charge दुनिया में मौजूद है वो प्लस ई है, यानी इलेक्ट्रॉन का जो charge है बेटा वही है, ठीक है। तो यहाँ पर इलेक्ट्रिक charge के बारे में बताया गया, करीब करीब 600 बीसी के बारे में, मतलब 600 बीसी में इसके बारे में जो है बेटा वो चर्चा कर ली गई थी। थेल्स ऑफ मिलेटस ने इसके बारे में जो है बातें बताई थी, ठीक है। इलेक्ट्रॉन नाम से जो है सारी की सारी चीज़ें जो है वो निकल के आती हैं, है ना भाई। हम्म, ये सब चीज़ें बताई गई बच्चों यहाँ पे आपको, ठीक है। इसके अलावा फिर आप लोगों को ये बताया गया इसमें कि भाई किस तरह से हम लोग जो charge है उसको एक बॉडी से दूसरे बॉडी के अंदर ट्रांसफ़र वगैरह जो है वो कर सकते हैं, ठीक है। तो क्या ऑब्जर्व किया गया था ये मैं आपको बता देता हूँ कि भाई जो हमारी अगर दो ग्लास रॉड्स को लेते हैं और उनको वूल या सिल्क से हम लोग रगड़ते हैं, हमने एक ग्लास की रॉड ली, हाथ में कपड़ा रखा और इस तरह से उसको ऐसे रब किया, ठीक है, इन दैट केस, और उनको पास लेकर आते हैं तो वो एक दूसरे को रिपेल कर रही थी, ठीक है। और दो स्ट्रैंड्स ऑफ वूल और two pieces of silk cloth जब हम लोग रॉड से रब कर रहे थे तो ये भी आपस में रिपेल कर रही थी, मतलब दोनों के पास में जो चार्जेस थे वो एक जैसे थे, है ना। ग्लास रॉड के पास भी एक जैसे चार्जेस गए और जो वूल के पास था वो वाला charge भी कैसा गया बेटा, एक जैसा गया है। यहाँ पर ये वाली बात आपको बताई गई है। कई बार बेटा डायरेक्ट क्वेश्चन इस तरह का पूछ लिया जाता है कि एग्जाम्पल दो जिसके अंदर हम लोग चार्जेस के ट्रांसफर की बात कर रहे हैं, तो ये उसी चीज़ का एग्जाम्पल आप लोग यहाँ पर डायरेक्टली देख सकते हैं, ठीक है। ध्यान रखिए जब ग्लास रॉड और वूल को पास लेकर गए तो उन दोनों में अट्रैक्शन हुआ, मतलब दोनों में ऑपोजिट नेचर ऑफ चार्जेस है। तो ध्यान रखना ग्लास और वूल को जब हम लोग पास लेकर गए तो हम लोगों ने क्या देखा बेटा, अट्रैक्शन देखा। जबकि glass glass and wool wool जब हम लोग खेल रहे थे तो हमने क्या देखा बेटा, रिपल्शन वाला जो केस है उसको देखा था, ठीक है। ये बात ध्यान रखना है ना। इसी तरह इसका खेल जब हम लोग प्लास्टिक रॉड्स के साथ खेलते हैं बेटा, फर, प्लास्टिक रॉड और फर के साथ में, तो हम लोग रिपल्शन वाला जो केस है बच्चों वो देख रहे थे। समझ गए कौन सा केस देख रहे थे, रिपल्शन का, जो होता भी है। प्लास्टिक प्लास्टिक लाओगे पास में तो रिपेल करेगा, फर फर लाओगे पास में तो रिपेल करेगा, दोनों को लेकर आओगे आपस में एक दूसरे के पास तो अट्रैक्ट करेगा, ठीक है। तो ये एक एग्जाम्पल है जो आप लोगों से डायरेक्टली पूछ लिया जाता है बच्चों, और आप लोगों को कोई दिक्कत उसके अंदर नहीं आती है, ठीक है। तो ये सब बेटा ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स और ट्रांसफर ऑफ जो आपका एक बॉडी से दूसरी बॉडी में चार्जेस का ट्रांसफर, यानी ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की जो कहानी है बेटा उसी कहानी को आप लोगों को समझाया गया है। बहुत बड़ी बड़ी कहानियां लिख के ये बात आपको पता होनी चाहिए। ये जो सब फैक्ट्स हैं, हमेशा ये बात ध्यान रखना कि कोई भी बॉडी है उसके पास में अगर मान लो बेटा नेगेटिव चार्जेस जो हैं वो मौजूद हैं और इससे आप लोगों ने न्यूट्रल बॉडी को बेटा अड़ा दिया, तो इन दैट केस क्या होगा बेटा, charge का जो फ्लो है वो यहाँ पर बन जाएगा, है ना। और चार्जेस बेटा कब तक फ्लो करते हैं, रियल में चार्जेस का फ्लो तब तक रहता है जब तक जो पोटेंशियल है बेटा वो बॉडीज का सेम नहीं हो जाता। अगर यहाँ पर मान लो सेम शेप की बॉडी बॉडी है तो इक्वल चार्जेस जो हैं वो दोनों के ऊपर आ जाते हैं और हमें कोई दिक्कत नहीं आती है, ठीक है। तो ये जो ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हो रहा है उसके कारण एक और चीज़ होती है, जो आपका मास होता है नेगेटिवली चार्ज बॉडी का वो हमेशा ज़्यादा होता है किससे बच्चों, पॉजिटिवली चार्ज बॉडी से। ये बात भी ध्यान रखना, ठीक है। जो आपका नेगेटिवली चार्ज बॉडी का मास है वो हमेशा ज़्यादा होगा किससे बच्चों, एक पॉजिटिवली चार्ज बॉडी से। प्लीज़ रिमेंबर दिस थिंग, ये बात जाननी बहुत ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स ट्रांसफर हो गए नेगेटिवली चार्ज बॉडी के पास में इलेक्ट्रॉन्स ज़्यादा हैं, पॉजिटिवली चार्ज बॉडी के पास में इलेक्ट्रॉन्स कम है, उससे ट्रांसफर होकर दूसरे के पास में चले गए। तो आप लोग समझ सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन्स का मास जो है वो एडअप हो गया और इसलिए जो बेटा मास होता है वो कम और ज़्यादा का केस जो है वो बना देता है यहाँ पे, ठीक है मेरे बच्चों, है ना, ध्यान दीजिए। तो ग्लास और सिल्क की ही कहानी है बेटा सारी की सारी। तो हम लोग यहाँ पर ये सारी की सारी चीज़ें जब देखते हैं तो अपन लोगों को पता लगता है कि भाई जो चार्जेस हैं उनका फिर हम लोगों ने नामकरण किया पॉजिटिव और नेगेटिव। उसका एक बेटा यहाँ पर रीज़न दिया हुआ है कि charges acquired after rubbing are lost when the charged bodies are brought in contact, ठीक है। अगर हम लोगों ने बेटा चार्जेस जो रब करके अक्वायर किए थे वो सब लॉस हो जाते हैं जब charge बॉडीज में हम कॉन्टैक्ट में लाते हैं। अब इससे हम लोग क्या कंक्लूड कर सकते हैं, ये अपने को ये बताता है कि unlike charges acquired by the objects neutralise और नलीफाई ईच अदर्स इफेक्ट। ऑब्वियसली एक के पास अगर पॉजिटिव है, एक के पास अगर नेगेटिव है, तो आपस में नलीफाई एक दूसरे के इफेक्ट को कर देंगे, क्योंकि बेटा नंबर जोड़ते हैं पॉजिटिव नेगेटिव, प्लस टू माइनस टू को जोड़ते हैं तो जीरो आ जाता है, इसलिए इन चार्जेस का नाम जो है वो क्या रख दिया बेटा, पॉजिटिव और नेगेटिव रख दिया, समझ गए। तो ये कारण था बेंजामिन फ्रैंकलिन ने इन लोगों को पॉजिटिव नेगेटिव क्यों बोला, मेरे हिसाब से अब आपको उस चीज़ का आंसर जो है वो मिल गया है, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखना, CBSE के अंदर इस तरह के क्वेश्चन भी आप लोगों से पूछे जा सकते हैं। क्लैरिटी है ना इस चीज़ पे, ठीक है। चलो अब, अब ये कन्वेंशन बन गया बेटा, ये बात ध्यान रखना, by convention charge on glass rod और cat fur is called positive. Glass rod या फिर कैट के फर के ऊपर जो charge था उसको पॉजिटिव बोला, ठीक है, और जो प्लास्टिक की रॉड के ऊपर या सिल्क के ऊपर था उसको नेगेटिव बोला, बस ये कन्वेंशन था, ठीक है। तो जब भी तुमसे कोई बोले कि सिल्क की रॉड पे charge कैसा है, मतलब सिल्क के कपड़े के ऊपर charge कैसा है, तो ध्यान रखना नेगेटिव charge है। तो सिल्क की रॉड से हम लोग charge का जो ट्रांसफर है वो कर सकते हैं। सिल्क की रॉड कैसी charge होती है, नेगेटिवली चार्ज होती है, बात खत्म, ऐसे याद रख। प्लास्टिक की रॉड पॉजिटिवली चार्ज होती है, आप लोग देख सकते हैं। मतलब सिल्क की रॉड क्या बोल रहा हूं मैं, सिल्क का जो कपड़ा है वो हमेशा क्या होता है बेटा, नेगेटिवली चार्ज होता है। प्लास्टिक की रॉड भी नेगेटिवली चार्ज होती है। वहीं बच्चों हमारी जो ग्लास रॉड या फिर जो बिल्ली की जो स्किन होती है, बिल्ली का जो फर होता है, वो हमेशा पॉजिटिवली चार्ज रहेगा, इस चीज़ को याद रखें, ठीक है। ये कंसेप्ट आप लोगों को यहाँ पर बताया गया है। तो प्लीज रिमेंबर क्या चीज बेटा, ग्लास रॉड पॉजिटिवली charge, ठीक है। और दूसरी कौन सी थी, जल्दी से बोल। दूसरी थी तेरे पास में क्या थी, मैं तो भूल ही गया, हाँ याद आ गया, ग्लास रॉड तो हो गई पॉजिटिवली charge, दूसरी कौन सी थी, प्लास्टिक रॉड। तो प्लास्टिक की जो रॉड थी बेटा ये आप लोगों की कैसी charge थी, नेगेटिवली चार्ज। इसके साथ ही प्लास्टिक की रॉड के साथ में और क्या लिया था बेटा, सिल्क का कपड़ा, ठीक है, तो सिल्क क्लॉथ। और इसके अंदर क्या था बेटा, इसके अंदर था बिल्ली का फर, कैट्स फर। बात समझ में आ गई है ना। तो ये दोनों पॉजिटिवली charge, ये दोनों नेगेटिवली charge, ऑलराइट। चलो तो देखो ये कहानी तो हो ही गई अपनी, किस तरह से भाई कैट की फर के ऊपर क्या आता है और प्लास्टिक रॉड पे क्या आता है, सिल्क के कपड़े पे क्या आता है, ग्लास रॉड पे क्या आता है। उसके बाद में आती है आपकी कहानी किसकी बेटा, गोल्ड लीफ इलेक्ट्रोस्कोप की, जिसके अंदर बेटा सोने की जो पत्तियां हैं ना वो काम में लेते हैं। सोने की ये जो पत्तियां हैं ये ऐसे डाइवर्ज होके आप लोगों को ये बात बताती हैं कि कितना charge जो है बेटा वो मौजूद है। तो जिस भी बॉडी पे अपने को charge का मैग्नीट्यूड वगैरह चेक करना होता है, अपन लोग क्या करते हैं, उस वाली बॉडी को यहाँ पर लाके अड़ा देते हैं मेटल के नॉब पे। फिर ये मेटल की एक रॉड होती है जो आपकी कनेक्ट करती है किसको बेटा, सोने की पत्तियों से। अब सोने की पत्ती जितना फैलेंगी उतना ही ज़्यादा मैग्नीट्यूड ऑफ charge जो है वो आप लोगों ने दिया होगा। इससे अपने को ये वाली चीज़ जो है वो पता लगती है। तो इनका जो डाइवर्जेंस का जो मतलब जितना ज़्यादा डाइवर्जेंस है उतना अच्छा charge जो है वो मिला होगा, और कम डाइवर्जेंस है तो आपको कम charge की मात्रा जो है बेटा वो मिली होगी। तो when a charged object touches the metal knob at the top of the rod, charge flows on the leaves and they diverge. The degree of divergence is an indicator of the amount of charge. ठीक है, यही बात बेटा यहाँ पर लिखी हुई है। आप इसको घर पे भी बना सकते हैं पर उसका कोई काम आपके लिए नहीं है, अभी तो अपन लोग टाइम सेव कर रहे हैं। ठीक है भाई साहब, ये यहाँ पर दिया गया है, ध्यान रखना। अगर इस तरह से मेरे पास में जो इसकी लीव्स हैं वो बेटा खुली हुई हैं, एक ये है बेटा leaves of gold leaf electroscope, ठीक है, और एक कंपैरिजन हम लोग इसके साथ में करें, ये भी क्या दे रखा है हमें, leaves of gold leaf electroscope, ठीक है बच्चों। और आपसे पूछूं मैं किसके अंदर ज़्यादा charge होगा, तो ये एंगल बड़ा है ना भाई साहब, ये मान ले थीटा वन है और ये मान ले क्या है थीटा टू। तो जैसा कि आप साफ साफ देख रहे हो theta one is greater than theta two. इसका क्या मतलब होगा बेटा, इसका सिग्निफिकेंस ये होगा कि क्यू वन जो है it is greater than Q two. यहाँ जो आपको क्यू वन जो आपने दिया होगा ना मेटल की रॉड से, क्यू वन charge जो यहाँ पहुँचा होगा वो, और यहाँ कितना charge पहुँचा होगा बेटा क्यू टू। तो जो क्यू वन charge है वो बड़ा होगा किससे, क्यू टू से। ये हम लोगों को गोल्ड लीफ इलेक्ट्रोस्कोप के थ्रू सीखने को मिलता है। ठीक है बच्चों, चलो आओ ठीक है, यही सब चीज़ें बेटा बार बार बता रखी हैं, किस तरह से बनाना है किस तरह से नहीं बनाना है, ये हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं, है ना बेटा। तो कंस्ट्रक्शन हमारे काम का नहीं है और ना ही आप लोगों से पूछा जाता है, ठीक है, ये बात सब लोग ध्यान रखेंगे, है ना भाई साहब, है ना भाई। हम्म, तो देख लो आगे बात की गई है किसकी बेटा, कंडक्टर्स और इंसुलेटर्स की। आपकी एनसीईआरटी का ही सिलेबस जो है वही अपन को देखना है और उसमें कट पोर्शन को नहीं देखना है, ये सब अपने सिलेबस में है तो ऐसी कोई चिंता वाली बात नहीं है, ठीक है। तो जब हम बेटा कंडक्टर्स और इंसुलेटर्स के बारे में बात करते हैं तो कंडक्टर्स की खास बात क्या होती है वो अपन आगे जाके पढ़ते हैं बहुत अच्छे से। कंडक्टर्स के बारे में सारी कहानी जो है वो आपके सिलेबस में है। कंडक्टर्स वो हैं जो कंडक्ट करते हैं इलेक्ट्रिसिटी को, इंसुलेटर्स वो हैं जो कंडक्ट नहीं करते हैं। इनके पास में बेटा फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं घूमने फिरने को, इनके पास में नहीं होते हैं, ठीक है। ये कहानी जो है वो आप लोगों को समझाई हुई है, है ना भाई। तो कंडक्टर्स के लिए हम लोग क्या बोल सकते हैं कि भाई जो हमारे मेटल्स वेटल्स होते हैं ये सब कंडक्टर्स होते हैं, ठीक है, है ना भाई। और हमारे इंसुलेटर्स की अगर मैं बात करूं तो आपके प्लास्टिक प्लास्टिक जो है ये सब आपके इंसुलेटर्स वगैरह के अंदर एंट्री जो है वो मार जाता है, ठीक है। इसी तरह से मैं अगर बात करूं मतलब वुड वगैरह देख लो तो वो भी आपकी इंसुलेटर हो जाती है, तो प्लास्टिक हो गया, वुड हो गया, करेक्ट, एंड सो ऑन। इसके अलावा एक और टाइप का मटेरियल होता है बेटा दुनिया में जिसे अपन लोग क्या बोलते हैं, सेमी कंडक्टर्स। तो सेमी कंडक्टर्स जो होते हैं इनकी खास बात क्या होती है कि इनके पास में फ्री फ्री इलेक्ट्रॉन तो होते नहीं है, पर इनको क्या गर्म करते हैं ना तो इनके अंदर इलेक्ट्रॉन्स और होल्स जो है ना बेटा ये जनरेट हो जाते हैं, जिनके कारण हमें कंडक्शन जो है वो मिल जाता है। तो ये पूरा का पूरा चैप्टर ही अलग है, ये डिफरेंट चैप्टर है जिसको अपन लोग पढ़ते हैं, और उस वाले चैप्टर के अंदर इसके बारे में सारी की सारी जो चर्चा है वो अपन लोग आराम से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इस चैप्टर में सारी जो कहानी अभी अपने को पढ़नी है वो कंडक्टर्स की है, ठीक है बच्चों। चलो, तो some substances readily allow passage of electricity, है ना, जबकि कुछ नहीं कर पाते, तो यही वाला डिफरेंस है बेटा कंडक्टर्स और इंसुलेटर्स में। यहाँ कुछ एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं जो आप लोग देख सकते हैं। भाई metals, human and animal bodies, earth are conductors, ठीक है। नॉन मेटल्स के अंदर क्या हो गया, glass, porcelain, plastic, nylon, wood, high resistance देते हैं बेटा, और इसीलिए इनको क्या बोलते हैं, इंसुलेटर्स बोलते हैं। समझ गए? चलो आज यही कहानी यहाँ पर आपको समझाई गई है, है ना। और ये बताया गया है बेटा कि जब एक charge बॉडी को हम लोग अर्थ के साथ में कांटेक्ट में लेकर आते हैं तो जितना भी एक्सेस charge होता है बॉडी का वो डिसअपियर हो जाता है, और यही कारण है हमारे घर के अंदर जितने भी इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उनकी अपन लोग अर्थिंग वगैरह करके रखते हैं, ठीक है। This process of sharing the charges with the earth is called grounding और अर्थिंग, ठीक है। हाँ, ये बात अपने को पता है। अर्थिंग का जो सिंबल होता है वो कुछ इस तरह का होता है, ये अपन लोग अर्थिंग का सिंबल विम्बल बना देते हैं, ठीक है, और सारी चीज़ें कर ली जाती हैं, राइट, है ना। असली में क्या होता है, तीन वायर होता है, आप लोगों ने देखा होगा जो घर का नॉब होता है ना उसके अंदर ऐसे एक वायर तो यहाँ होता है बेटा, मोटा वाला वायर, ठीक है, जैसे ट्रायंगल के शेप में बने हुए होते हैं, एक इधर होता है और एक इधर होता है। अब जैसे तुम्हारे फ़ोन वोन का चार्जर है तो उसके अंदर बेटा दो ही स्लॉट होता है, दो पिन का होता है वो, उसमें तीन पिन नहीं होती है, है ना। पर जो भी तुम्हारा फ्रिज होता है, एसी होता है, ये इस तरह के जो डिवाइसेस हैं जिनको बहुत ज़्यादा बिजली की आवश्यकता होती है बेटा चलने के लिए, उनके साथ में क्या होता है, इस तरह से थ्री पिन आती है, है ना। ज़्यादा एम्पियर के सर्किट्स होते हैं वो, ज़्यादा एम्पियर के मतलब जो आपके डिवाइसेज आते हैं उनको अपने को लेना पड़ता है, क्योंकि अगर मान ले सप्लाई जो है वो अपने को प्रॉपर नहीं मिली, या मान ले अपन ने छोटे से प्लग से ही ज़्यादा सप्लाई खींच ली तो प्लग जो है वो जलने के बहुत चांसेस होते हैं। तो ये जो मोटा वाला पार्ट आप लोग देखते हो ना, यही बेटा असली में अर्थिंग के लिए होता है। इनमें से एक जो है वो आपका लाइव वायर होता है और एक जो है बच्चों वो न्यूट्रल वायर होता है, ठीक है। हाँ, तो ये जो प्लग अपन लोग देखते हैं ना घर के अंदर, वो इसी वाले फंडे के ऊपर काम करता है। एक लाइव वायर, एक न्यूट्रल वायर और तीसरा क्या होता है बेटा, अर्थिंग। जो मोटा काला तार होता है ना वो अर्थिंग का होता है। जनरली लाइव वायर जो है वो आपका रेड कलर का होता है, ठीक है। अर्थिंग का वायर जो है वो ब्लैक या फिर ग्रीन होता है। और वहीं जो न्यूट्रल आता है, ये न्यूट्रल जो है ये आपका येलो भी हो सकता है, किसी किसी कंपनी में बेटा ये ब्लू भी आता है, और आजकल तो रंग बिरंगे सतरंगी भी आ सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। यही वाली बात बेटा यहाँ पर समझाई गई है जो अभी मैंने आपको बताई है, ठीक है भाई। अब देख चार्जिंग के जो मेथड्स हैं उसके अंदर एक मेथड क्या होता है बेटा, इंडक्शन। इंडक्शन के अंदर चार्जिंग के अंदर हमें छूना नहीं होता है। इंडक्शन की जो चार्जिंग है इसके अंदर अपने को किसी भी चीज़ को छूना नहीं होता है, दूर दूर से ही सारा का सारा जो खेल है वो हम लोग खेलते हैं, ठीक है। तो इंडक्शन के अंदर क्या हुआ देख, एक डायग्राम जो है वो बने हुए हैं, इन्हीं के थ्रू मैं आप लोगों को सारी की सारी चीज़ें जो है बेटा वो समझाने वाला हूँ। जैसे दो बॉडीज़ थी अपने पास में पड़ी हुई थी, इन दो बॉडीज़ के पास में मैंने क्या किया बेटा, मैं एक पॉजिटिवली चार्ज बॉडी जो है वो लेकर गया, ठीक है। ये दोनों तो न्यूट्रल थी, इन न्यूट्रल बॉडीज़ के पास में जब आप एक पॉजिटिवली चार्ज बॉडी को लेकर गए तो क्या हुआ बेटा, यहाँ पर देखो ये negatively charge bodies, negative charges जो है वो इन पॉजिटिव के कारण अट्रैक्ट हो गए, यहाँ इकट्ठे हो गए, और जो पॉजिटिव चार्जेस थे बेटा वो दूर चले गए, करेक्ट। अब ये देख, ये आपके नेगेटिव चार्जेस, ये आपके पॉजिटिव चार्जेस, और अभी तो ये बॉडीज मिली हुई थी, अब मैंने इन दोनों को अलग अलग कर लिया, दूर दूर ले गया, ठीक है बेटा। तो यहाँ कैसे चार्जेस थे नेगेटिव, यहाँ कैसे थे पॉजिटिव, मैंने इस वाली बॉडी को भी हटा लिया, है ना। अब देख इधर नेगेटिव और इधर पॉजिटिव होने के कारण, है ना, इनके अंदर क्या हुआ बेटा, एक अट्रैक्शन जो है ना वो भी इनके बीच में डेवलप हो गया, इनके अंदर एक अट्रैक्शन जो है वो भी डेवलप हो गया, क्योंकि यहाँ नेगेटिव और यहाँ पर क्या आ गए थे बेटा, पॉजिटिव चार्जेस। इन पॉजिटिव के कारण यहाँ नेगेटिव आ गया, इन नेगेटिव के कारण यहाँ पर क्या इकट्ठे हो गए बेटा, पॉजिटिव चार्जेस जो है वो इकट्ठे हो गए। और इसीलिए ए बॉडी जो थी उसके पास में तो सिर्फ नेगेटिव चार्जेस एग्जिस्ट करने लगे, और बी बॉडी जो थी उसके पास में क्या एग्जिस्ट करने लगे, पॉजिटिव चार्जेस। तो नेगेटिव चार्जेस की एग्जिस्टेंस इसीलिए ज़्यादा हो गई इस वाले पोर्शन में। जैसे देख इस पॉजिटिव के कारण यहाँ इकट्ठे हो गए थे, अब जो ये दूर को पॉजिटिव गया ना, इसके कारण यहाँ पर भी कौन इकट्ठा हो गया, नेगेटिव इकट्ठा हो गया एक्स्ट्रा।
ठीक है। तो इस पूरी बॉडी को जब हम लोग दूर ले गए इसको हटाने के बाद में, तो इसके ऊपर तो मेरे को कौन से चार्जेस दिखे, नेगेटिव का एक्सेस दिखा, ठीक है, और इसके ऊपर मुझे क्या दिखा बेटा, डेफिसिट दिखा। तो यहाँ तो आई डेफिसिट और यहाँ पर क्या आई, नेगेटिव की एक्सेस। तो भाई यहाँ तो नेगेटिव थे ही सही, यहाँ और इकट्ठे हो गए, और यहाँ जो ये नेगेटिव इकट्ठे थे पहले से इस वाली जगह पर, उसके कारण यहाँ पे पॉजिटिव इकट्ठे हो गए। तो ये तो पूरा नेगेटिव हो गया, ये पूरा का पूरा पॉजिटिव हो गया। तो ये चार्जिंग बाय इंडक्शन है, ये देखिए ये हो गया तेरा नेगेटिवली चार्ज्ड, ठीक है, और ये क्या हो गया तुम्हारा पॉजिटिवली चार्ज स्फीयर। बात समझ में आती है? तो that's how you do it. इस तरह से आप लोग इंडक्शन यानी बिना छुए चीजों को charge कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर बेटा इसको दूर रखा है, कैसे रखा है, it is just बहुत क्लोज, अड़ाया नहीं है, जबकि कंडक्शन के अंदर तो अड़ाना पड़ता है, समझे। तो ये होती है अपनी चार्जिंग बाय इंडक्शन वाला केस, ठीक है बेटा। ये सारी कहानी जो समझा रखी है वो मैंने आपको वैसे ही समझा दी है, कोई चिंता वाली बात बिल्कुल भी यहाँ पर नहीं है, ठीक है मेरे बच्चों, है ना भाई। हम्म, चलो, तो इलेक्ट्रिक charge की बेसिक प्रॉपर्टीज जो अभी मैं आप लोगों को शुरू में ही बता के आया था, वही सारी प्रॉपर्टीज बेटा यहाँ पर भी लिखी हुई हैं, ठीक है। हम लोग सब पॉइंट चार्जेस की ही बात करते हैं। एडिटिविटी ऑफ चार्जेस अपन लोग स्केलर क्वांटिटी की तरह ही ट्रीट करते हैं, स्केलर होते हैं। तो अगर मान ले प्लस क्यू वन और माइनस क्यू टू मौजूद है और आपको कोई बोले कि भैया क्यू नेट बताओ, तो आंसर क्या आएगा, Q one minus Q two, है ना। मान ले कोई माइनस क्यू थ्री charge भी मौजूद है तो माइनस क्यू थ्री और कर देना, समझ गए। यही वाली बात यहाँ पर आपको बताई गई है। ऑलराइट, एडिटिविटी के बाद में बेटा कंजर्वेशन बताया है। तो कोई भी अगर बॉडी है उसके ऊपर charge जो है वो आपका कंजर्व्ड रहता है, उसके अंदर कोई बड़ी बात नहीं है, कोई ऐसी बहुत भारी बात जो है वो आपसे नहीं बोल दी गई कि charge के बारे में ऐसा क्या हो गया। कोई भी अगर आइसोलेटेड सिस्टम है, total charge of the isolated system is always conserved, ठीक है, इधर उधर कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। चलो भाई, इसी प्रकार से क्वांटाइजेशन जो मैंने आप लोगों को बताया था बेटा Q equals to N E, उसके बारे में भी आप लोग देख सकते हैं, बताया हुआ है, ठीक है। आओ, ऐसा ही सिस्टम के अंदर सारी चीज़ें निकाली गई हैं। ये इलेक्ट्रॉन का charge जो है बेटा वो लिखा हुआ है, एक कूलम, क्योंकि एक बड़ा charge होता है तो अपन लोग मिली कूलम माइक्रो कूलम जो यूनिट्स है बेटा वो खूब काम में लेते हैं, माइक्रो कूलम और मिली कूलम, ठीक है। हम्म, इसके अलावा देखिए, if the protons and electrons are the only basic charges in the universe, all the observable charges have to be integral multiples of E. तो वही जो अपन लोग Q equals to N E लिखते हैं, प्लस माइनस एन ई लिख दो उसको, ठीक है ना। उसी चीज़ को यहाँ पर तरीके से बताया गया है जो अपन लोग देख सकते हैं, ठीक है मेरे बच्चों, है ना। ये कहानी सारी की सारी charge की है आज, जो आप लोगों को अच्छे से पता होनी चाहिए, राइट। मैंने तो आपको क्वार्क के बारे में भी बताया, क्या असली में होता है ना बेटा क्वार्क, क्वार्क के बारे में बताया था। एक अप क्वार्क होता है टू ई बाई थ्री, एक डाउन क्वार्क होता है माइनस ई बाई थ्री।
इन दोनों से थोड़ा सा जो कंसेप्ट है ना बेटा वो आगे पीछे हो जाता है, है ना, पर अपन लोग तो आइडियल केस वाला ई ही मान के चलते हैं, अपने को उसकी कोई चिंता नहीं है, है ना। क्वार्क बस होते हैं, अपने को मन में पता होता है, ठीक है। इसके बाद में जो मेन बारी आती है ना बेटा वो कूलम्स लॉ की आती है, जहाँ से आप लोगों से डेरिवेशन वगैरह पूछ लिया जाता है, ठीक है। हाँ, डेरिवेशन के अलावा आप लोगों से और क्या पूछ लिया जाता है, आप लोगों से भैया डायरेक्ट डायरेक्ट जो न्यूमेरिकल है वो पूछ लिए जाते हैं, जो मैंने आप लोगों को करवा रखे हैं आपके क्वेश्चन वाले सेगमेंट के अंदर, जहाँ पर आपको क्वेश्चन जो है बेटा वो कराऊंगा मैं, जिसके अंदर आपके ओल्ड क्वेश्चंस वाला जो पार्ट है बेटा वो आ जाएगा CBSE के, और ओल्ड क्वेश्चंस के साथ साथ आप लोगों को क्या मिल जाएगा उसके अंदर, आपको मिल जाएंगे बेटा आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी, जो आजकल CBSE जो है वो पूछने लगी है। तो old questions plus objective questions दोनों ही आपको मिल जाएंगे। कुछ प्रूफ्स हैं बेटा जो आप लोग डायरेक्टली यहाँ पर देख लेंगे मेरे द्वारा किए हुए, तो उसके लिए आपको डरना नहीं है। तो कूलम्स लॉ बेटा आप लोगों को क्या बताता है, बहुत अच्छे से मैं ये वाली बात जानता हूँ कि भाई यहाँ पर अगर कोई Q1 charge रखा है और यहाँ पर अगर कोई Q2 charge रखा है, और बेटा इन चार्जेस के बीच में सेंटर से जो डिस्टेंस है एक दूसरे का वो अगर R है, ठीक है, तो क्योंकि मान ले दोनों जो चार्जेस हैं वो सेम है, तो Q1 जो है वो Q2 के ऊपर एक फोर्स लगाएगा जिसकी वैल्यू होगी force on 2 due to 1, और ऐसे ही Q2 जो है बेटा वो Q1 के ऊपर इस डायरेक्शन में लगाएगा force, force on 1 due to 2। Force है तो बेटा वेक्टर क्वांटिटी होगी, डायरेक्शन के साथ उसको डिफाइन करेंगे, और हम लोग इस वाली फोर्स के लिए ये बोलते हैं कि it is proportional to the charges Q1 Q2, ठीक है। इसके अलावा जो आपकी फोर्स होती है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू क्या होती है, आर स्क्वायर। तो जब इसको कनेक्ट किया जाता है तो जो फोर्स आती है वो क्या आती है, K Q one Q two upon R square, जिसके अंदर के जो है बेटा वो कूलम्स कांस्टेंट कहलाता है। ये मैंने यहाँ पे मैग्नीट्यूड ऑफ द फोर्स जो है वो आप लोगों के लिए लिखा है, ठीक है। जब बेटा डायरेक्शन के साथ लिखूंगा तो इस वाले आर वेक्टर का जो कैप है वो मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा। जैसे ही बेटा आर कैप मल्टीप्लाई होगा तो हमारे पास में जो फोर्स है उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, बोलो K times of Q one Q two upon R square multiplied by R cap. और बेटा ये जो आर कैप है इसकी जब वैल्यू मैं यहाँ पर पुट करूंगा तो K Q one Q two upon R cube multiplied by vector R. ये हमारे पास में जो वेक्टोरियल आंसर है बच्चों वो निकल के आ जाता है और हमें कोई दिक्कत नहीं आती, ठीक है। तो this is the vector form. ये कौन सा फॉर्म हो गया बेटा, वेक्टर फॉर्म, ठीक है। और यहाँ पर जो मीडियम अपन लोग मान के चल रहे हैं वो एयर है या फिर वैक्यूम है, जिसके लिए ये सारी की सारी चीज़ें लिखी जा रही हैं, ठीक। के की जो वैल्यू है बेटा एसआई यूनिट्स के अंदर नाइन इंटू टेन की पावर नाइन होती है। अगर हम इसकी यूनिट भी लिखना चाहें के की, तो के की यूनिट क्या आ जाएगी जल्दी से बता, newton metre square per coulomb square. तो N M square per coulomb square इसकी यूनिट होती है। के को अपन लोग बेटा one upon four pi epsilon naught के थ्रू भी रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है।
ऐसा ही, ऐसा ही में तो के की वैल्यू ये होती है, मतलब एम के एस या ऐसा ही जो भी बोल ले, सी जी एस में के की वैल्यू वन हो जाती है। इसमें एप्सिलॉन नॉट जो है बेटा ये परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस कहलाता है, परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस, ठीक है बच्चों, है ना। एप्सिलॉन नॉट इसकी जो वैल्यू है वो क्या होती है, eight point eight five into ten की पावर माइनस ट्वेल्व, ठीक है। हम्म, eight point eight five into ten की पावर माइनस ट्वेल्व, इसकी यूनिट क्या हो जाएगी, उल्टी हो जाएगी, तो coulomb square per N M square. K का इन्वर्स है ना बेटा, तो परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस या फिर परमिटिविटी ऑफ वैक्यूम, ये इसका प्यार भरा नाम होता है, ठीक है। ये बेटा सेंट्रल फोर्सेज होती हैं और एफ वन टू जो अपन लोग लिखते हैं उसकी वैल्यू जो है वो माइनस एफ टू वन के बराबर होती है, क्योंकि डायरेक्शंस ऑपोजिट हैं, तो न्यूटन्स थर्ड लॉ को ओबे करती हैं, कोई दिक्कत नहीं है, और दोनों के मैग्नीट्यूड जो है वो बराबर होते हैं, यानी F one two is equal to magnitude है ना, तो एफ टू वन एकदम मैग्नीट्यूड जो है वो दोनों का क्या है बेटा, बराबर, ठीक है। ये क्या कर दिया मैंने, ढंग से लिखो भाई, ठीक है। ये बात सबको पता होनी चाहिए, यही आपको इसके अंदर बताया गया है, ये सब चीज़ें जो हैं वो वही है, ठीक है बेटा। हम्म, राइट, मैंने आपको उधर बता दी, कोई चिंता वाली बात नहीं है, ठीक है। इसके अंदर ये बात ध्यान रखना बेटा कि कूलम्स लॉ जो है वो एक सिंपल मैथमेटिकल स्टेटमेंट है, ठीक है। इनिशियली जब एक्सपेरिमेंटली अराइव किया था तो while the original experiment established it at a macroscopic scale, जबकि अपन लोगों ने तो एक, एक बड़ी स्केल के ऊपर इसको एस्टैब्लिश किया था, पर ये बेटा एक एंगस्ट्रॉम तक की स्केल के ऊपर भी वैलिड है, ठीक है। तो अगर कोई पूछता है ना बेटा कि वैलिडिटी क्या है, एक बार वन लाइन का क्वेश्चन पूछा था, तो वैलिडिटी जो है वो एक एंगस्ट्रॉम तक की वैलिडिटी के ऊपर काम करता है और बड़ी स्केल पर तो करता ही है, ठीक है ना, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। और उस समय जब कूलम ने ये सब डिस्कवरी की थी ना बेटा, तब कूलम को मैग्नीट्यूड ऑफ charge के बारे में बहुत ज़्यादा जो है नॉलेज नहीं थी, तो कूलम ने ऐसे न्यूटन का रिजल्ट देखा G M one M two by R square और अपना रिजल्ट जो है वो बना दिया, है ना। देखो सच्चाई ये नहीं है, पर ठीक है अपन ऐसा बोल देते हैं। ये बेटा एफ की वैल्यू लिखी हुई है, अगर क्यू वन क्यू टू की वैल्यू वन है और आर की वैल्यू जो है वो कितनी है, एक मीटर के बराबर है। क्लैरिटी, ठीक है। हम्म, इसके अलावा बेटा जब अपन लोग सारी चीज़ें लिख लेते हैं, जो मैंने अभी आपको बताया वो सब बेटा यहाँ पर लिखा हुआ है, जैसा अभी हम लोगों ने देखा, everything has been written in the same manner जो मैंने आपको वहाँ पर बताई है, ठीक है। आ जाओ, ये बेटा वही वेक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन जो है अभी अभी मैंने आप लोगों को बताया था। इन लोगों ने क्या किया, एक ओरिजिन मान के वेक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन कर दी है, आर वन आर टू, और फिर बेटा डेल्टा आर वेक्टर जो है उसकी कैलकुलेशन कर दी है R two vector minus R one vector के साथ में, ठीक है। आ जाओ, चलो भाई, तो ये हमारे पास में वेक्टोरियल फॉर्म में जो आंसर है वो आ गया, राइट। चलो है ना। कूलम्स लॉ के बारे में सब कुछ बताया गया है जो अपन लोग देख रहे हैं और हम लोगों ने डिराइव कर लिया है, ठीक है। अब बेटा अगर मल्टीपल चार्जेस हो जाते हैं, कैसे चार्जेस हो जाते हैं, if there are multiple charges which are present, तो अपन लोग क्या करते हैं, हमेशा वेक्टर एडिशन करते हैं। जैसे मान ले एक charge इधर है, एक charge इधर है, एक charge इधर है, एक charge इधर है, ठीक है। इस ये भी क्यू था, ये भी क्यू था, ये भी क्यू था और ये भी क्या था बेटा, क्यू था। तो अगर इस तरह से आपके पास में चार चार्जेस मौजूद थे तो इस charge के कारण इस charge पे बेटा फोर्स आपका इधर लग जाएगा। मान ले इस charge पे मेरे को नेट फोर्स लिखना है, इसके कारण जो फोर्स है बेटा वो इधर लग जाएगा, इसके कारण जो फोर्स है वो इधर लग जाएगा, ठीक है। इसकी वैल्यू एफ है, इसकी भी वैल्यू एफ होगी और बेटा इसकी जो वैल्यू है वो आप लोगों के पास में कुछ एफ डैश होगी, ठीक है। तो आपकी जो एफ और एफ का नेट होगा वो एफ डैश की डायरेक्शन में होगा। मान ले स्क्वायर के ऊपर रखा है अपन, तो स्क्वायर वाला क्वेश्चन ही कर लो जो बोर्ड के अंदर भी पूछा गया था, ठीक है। हाँ, तो बोर्ड का जो क्वेश्चन है उसी क्वेश्चन को कर लेते हैं। ए साइड का स्क्वायर है और अपन लोगों को इसके ऊपर जो है नेट फोर्स की वैल्यू निकालनी है। तो इन दैट केस क्या हो जाएगा, ये लेंथ क्या हो जाएगी बेटा, रूट टू ए हो जाएगी। इस एफ की वैल्यू क्या हो जाएगी, K Q square upon A square, और इसकी भी वैल्यू क्या हो जाएगी बेटा, K Q one Q two upon R square, यानी K Q square upon A square, ठीक है। ये दोनों वैल्यूज तो आ गई, इसके कारण इधर, इसके कारण इधर, इन भाई साहब के कारण इधर, ठीक है। इस एफ डैश की अगर वैल्यू लिखूं तो क्या हो जाएगी, के क्यू स्क्वायर अपॉन, इस बार बेटा रूट टू है, मतलब टू ए का स्क्वायर। तो जब नेट फोर्स लिखेगा तो क्या लिखेगा, एफ नेट। तो देख इसका और इसका नेट ये दोनों तो बराबर है, तो root two K Q square by A square, और प्लस क्या हो जाएगा बेटा, ये वाली जो फोर्स है ये एक ही डायरेक्शन में है दोनों, तो ये आपका एफ नेट की जो डायरेक्शन है वो, तो हमारे पास आ गया K Q square upon two A square. इन दोनों को ऐड करना है, है ना, इन दोनों को क्या करना है, ऐड। तो तू K Q square upon A square को कॉमन मार और यहाँ पर क्या लिख दे, root two plus one by two. लो भाई आंसर जो है वो आपका आ चुका है। अब बोर्ड के अंदर एक बार ट्राइंगल बना के दे, दे दिया, ट्राइंगल के ऊपर निकाल ले, साठ डिग्री का एंगल के हिसाब से सॉल्व हो जाता है, तो कोई बड़ी बात उसके अंदर नहीं होती है। हम लोग इस तरह से क्वेश्चंस को आराम से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बेटा जब मल्टीपल चार्जेस होते हैं तो अपन लोगों को वेक्टर आना बहुत ज़रूरी है, और जो ये तरीके से अपन लोग निकालते हैं बेटा इस इन सब चीज़ों को, इसको बोलते हैं अपन लोग प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन। तो जब बोर्ड में क्वेश्चन आता है ना, वो ऐसे लिखते हैं use the principle of superposition. हाँ वो तो आता ही है अपने को, सुपरपोजिशन कहते हैं, बस इसका नाम जो है वो ऐसे कर दिया। जब भी ऐसे मल्टीपल फोर्सेज एक पोजीशन पर होंगी और अपने को ऐड या सब्ट्रैक्ट करना होगा, तो एक हम लोगों ने प्रिंसिपल इन्वेंट कर रखा है जिसका नाम क्या रखा है, प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन, ठीक है।
राइट। ये सब चीज़ें जो है ये वही बता रखी हैं, ठीक है मेरे बच्चों। चलो भाई आगे आ जाओ, ये देख नेट फोर्सेज निकाल रखी हैं, तो कहानी वही है बेटा, है ना। एक बात और ध्यान रखना कि दो चार्जेस के बीच में जो बेटा फोर्सेज लगती हैं, जैसे मान ले ये क्यू वन charge था, ये मान ले कोई क्यू टू charge था, तो क्यू वन जो है वो क्यू टू के ऊपर फोर्स लगाएगा बेटा इस वाली डायरेक्शन में, इसकी वैल्यू क्या होगी, K Q one Q two upon मान ले इनके बीच में जो डिस्टेंस है वो ए था, ए स्क्वायर, ठीक है। मान ले एक और कोई charge यहाँ पर मौजूद है जिसकी वैल्यू है बेटा क्यू थ्री, तो क्यू थ्री जो है बच्चों वो भी इसके ऊपर फोर्स जो है वो लगा रहा है, ठीक है। ये फोर्स कितनी लगाएगा, मान ले इनके बीच में जो डिस्टेंस है वो एक्स है, तो वो क्या होगी, K Q one Q two divided by X square. तो ये दूसरे किसी charge के कारण Q2 के ऊपर जो बेटा Q1 के कारण फोर्स लग रहा था उसके ऊपर कोई इफेक्ट थोड़ी ना आया, जो भी इफेक्ट आया वो नेट फोर्स के ऊपर आया, ठीक है। तो एक charge के कारण दूसरे charge के ऊपर जो फोर्सेज लग रही हैं उन फोर्सेज के ऊपर बेटा किसी प्रकार का कोई इफेक्ट नहीं आता किसी और charge के कारण, ठीक है। ये वाली बात ध्यान रखना। बस जो नेट फोर्सेज हैं बेटा वो आप लोगों की चेंज हो जाती हैं, ये अपन को यहाँ पर पता होना चाहिए, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। ये वेक्टर सम के बारे में बात की गई है बच्चों, किस तरह से वेक्टर सम निकाला गया और फाइनली आंसर आ गया। और अब चर्चा करेंगे हम लोग किसकी, Electric field की। तो असली में देख Electric field क्या होती है, जब हम लोग ये सब चीज़ें देखते हैं के क्यू बाई आर स्क्वायर वाला जो आंसर है इसकी जब हम बात करते हैं तो मैं तेरे को समझाता हूँ जिससे कि तेरे को फील आ जाए और तू उस कंसेप्ट को अच्छे से देख पाए। जैसे मान ले तेरे पास में कोई charge रखा हुआ था क्यू, है ना, चुपचाप से रखा था, इसको कुछ नहीं हो रहा था, चुपचाप से दुनिया के अंदर किसी एक लोकेशन पे पड़ा हुआ था चुपचाप से। अब क्या हुआ, मैं जबरदस्ती कहीं इन्फिनिटी के ऊपर मेरे पास में एक छोटा क्यू charge जो है वो पड़ा था और इसको मैं यहाँ पर कहीं लेकर आया। जब मैं इस छोटे charge क्यू को इसके पास में लेकर आया, कहीं से भी लाया, जरूरी नहीं इन्फिनिटी में, मैं तो कहीं से भी लाया, मैं इस छोटे charge क्यू को जब बेटा इसके पास में लाया तो इस वाले छोटे charge क्यू को कुछ कुछ फील होना शुरू हुआ। वो क्यों फील होना शुरू हुआ? क्योंकि लोगों को पता था कि एक charge यहाँ पर क्यू जो है वो रखा हुआ है। अगर मैं वैसे ही इसको इन्फिनिटी से ला रहा था और कोई charge आसपास में नहीं मौजूद था तो इसको कुछ नहीं हो रहा था, पर अगर पहले से कोई charge मौजूद था और मैं इसके आसपास इसको लेकर आ रहा था, है ना, तो इन दैट केस इस क्यू के ऊपर कुछ कुछ होने लगा। वो जो कुछ कुछ था ना बेटा, उसके बारे में किसी को पता नहीं था, ये कुछ कुछ था, हमें कुछ भी पता नहीं था क्यों था, पर ये था, हमें कुछ नहीं पता था। जब इनिशियली कुछ पता नहीं था ना तो हमने ऐसे ऐसे बना लिया कि यार कुछ तो है, ऐसा एहसास होता है, ठीक है। जैसे कई लोगों के साथ में नहीं होता, उनके पास बैठो तो अच्छा लगता है, कुछ लोगों के पास बैठो तो लगता है क्यों आ गया इसके कार, इसके पास में सिर खा गया है तो, है ना। और वहीं कुछ लोग क्या होते हैं, बढ़िया बढ़िया बातें करते हैं, बहुत मजा आता है उनके पास बैठने में, ठीक है। तो वो दोनों ही तरह के इफेक्ट जो है ना वो आपको क्यू जो है वो दिखा सकता है। तो इस क्यू के कारण कोई तो ऐसी चीज़ जो है वो प्रोड्यूस हो रही थी जो इस वाले क्यू charge को कुछ कुछ हो रहा था, समझे। इसका वो जो कुछ कुछ होना था उसी चीज़ को हम लोगों ने क्या नाम दे दिया बेटा, Electric field.
ये जो महसूस कर रहा था, ये किस चीज के कारण महसूस कर रहा था? इस क्यू ने कुछ तो ऐसा प्रोड्यूस किया था कि इस क्यू को कुछ कुछ हुआ, ठीक है। वो कुछ कुछ किसके कारण हुआ, उस चीज का नाम हमने क्या रख दिया बेटा, Electric Field जो है वो नाम रख दिया। और जब हमने इसको डिफाइन किया तो हमने कैसे डिफाइन किया, हमने लिखा ई की जो वैल्यू होती है बेटा वो हमारे पास होती है force on the test charge divided by the test charge. कैसे डिफाइन किया, इस charge के ऊपर जो आपकी फोर्स लग रही है बेटा वो, और डिवाइडेड बाय वो charge खुद, तो force on the test charge divided by test charge, ऐसे लिख लो, force on test charge divided by क्या बेटा, टेस्ट charge. तो टेस्ट charge जो है वो ऊपर ऊपर से कट जाता है, तो हमारे पास में क्या बचता है, देखिए Q Q upon R square divided by Q. तो क्यू से क्यू कैंसिल हो जाएगा बच्चों, और आपके पास में क्या बच जाएगा, K Q upon R square, जिसे आप प्यार से क्या लिख सकते हो, one upon four pi epsilon naught into Q by R square. तो ये आपकी Electric Field की वैल्यू है किसी पॉइंट charge के कारण। ये जो वैल्यू लिखी है बच्चों, ये क्या लिखी हुई है, this is the electric field due to a point charge. ठीक है मेरे बच्चों, ये आपकी पॉइंट charge के कारण क्या है, एक Electric Field की वैल्यू जो है वो लिखी हुई है। ठीक है, डन, ओके। अब ये देख Electric Field प्रोड्यूस कैसे होती है उसके बारे में बताया गया है बेटा। कोई अगर पॉजिटिव charge है, प्लस क्यू है, तो Electric Field ऐसे बाहर जाती हुई होगी, और अगर बेटा ऐसे माइनस charge है, नेगेटिव charge क्यू है, तो Electric Field अंदर आती हुई होगी। इसको अपन लोग क्या बोलते हैं बच्चों, रेडियली इनवर्ड्स, और इसको अपन लोग क्या बोलते हैं बेटा, रेडियली आउटवर्ड्स। ठीक है, हम्म, आओ आगे देखते हैं। ये बेटा वही K Q by R square की फोर्स लिखी है, उसके बाद में बाद में डिवाइड किया होगा, तो ये सारी इतनी सारी जो कहानी है ना उसके अंदर वही बता रखा है जो मैंने आप लोगों को बताया था। ठीक है, एक चीज़ और जो बेटा हम लोगों को पता होना चाहिए वो ये है कि जब भी हम लोग कोई charge के कारण Electric Field जो है बेटा उसको ड्रॉ करते हैं, जैसे मान लें यहाँ पर प्लस क्यू charge था और मैं यहाँ पर जो है वो क्यू charge को लेकर आया, ठीक है, तो हम लोग जो ये फॉर्मूला लिख रहे थे ना, क्या फॉर्मूला लिख रहे थे, E is equal to force upon Q, ये लिख रहे थे ना। तो अगर आप लोग ध्यान देंगे तो बेटा ये जो फोर्स है इसकी वैल्यू जो है ना वो क्यू ई बन जाती है। Electric Field एक वेक्टर क्वांटिटी होती है और हमारी जो फोर्स है उसकी वैल्यू क्या बन जाती है, क्यू ई। मतलब इस क्यू charge के ऊपर इस charge ने जो Electric Field जनरेट की है उसके कारण एक फोर्स लग रही होगी जिसकी वैल्यू क्या होगी बेटा, क्यू टाइम्स ऑफ ई। ये वाली बात अपने को यहाँ से पता और लगती है। This is a force which the charge experiences, और अगर वो फोर्स एक्सपीरियंस कर रहा है तो बेटा वो एक्सेलरेट भी हो सकता है।
फोर्स लग रहा है तो वो क्या हो सकता है, एक्सेलरेट भी हो सकता है। और हर अलग अलग डिस्टेंस के ऊपर क्योंकि आपकी Electric Field अलग अलग होती जाएगी तो आपका जो फोर्स है वो भी वेरिएबल होता जाएगा और एक्सेलरेशन भी जो है वो भी वेरिएबल होता जाएगा। अच्छा, मजे की बात, वो घटता जाएगा क्योंकि आर की वैल्यू बढ़ेगी। आर की वैल्यू अगर बढ़ेगी बेटा तो आप लोगों का जो डिनोमिनेटर है वो बड़ा होगा, और अगर डिनोमिनेटर बड़ा होगा तो एज अ होल जो आप लोगों की फोर्स है वो कम होती जाएगी। ठीक है, ये बात हमें यहाँ से पता लगती है। तो इस क्यू के कारण जो Electric Field बेटा बाहर निकल रही थी उसके कारण जो फोर्स एक्सपीरियंस की इसने वो क्या की बेटा, क्यू ई। यही अगर मान लो माइनस क्यू charge मौजूद होता तो माइनस क्यू charge जो है वो किस तरह से फोर्स एक्सपीरियंस करता बेटा, वो इसके ऑपोजिट डायरेक्शन में फोर्स जो है वो एक्सपीरियंस करता है, यानी कि पास आता हुआ इनवर्ड्स। माइनस क्यू को क्या एहसास होता बेटा कि जो फोर्स है वो टुवर्ड्स लग रही है, यानी opposite to the direction of field जो है वो आप लोगों को फोर्स का एहसास होगा। ठीक है, ये इसके ऊपर क्यू ही लगेगी, opposite to the direction of electric field. अगर मैं यहाँ Electric Field की डायरेक्शन बनाता हूँ तो बेटा ये डायरेक्शन हो गई किसकी, आपकी Electric Field की, और यहाँ पर भी अगर बनाता हूँ तो ये डायरेक्शन क्या हो गई आपकी Electric Field की, जो मैंने यहाँ पर आपके लिए ड्रॉ कर रखी है। तो Electric Field तो इधर है पर फोर्स जो है वो ऑपोजिट डायरेक्शन में है। तो हमेशा याद रखें प्लस क्यू charge जो होता है उसके ऊपर फोर्स और Electric Field जो है ये दोनों कैसे होते हैं बेटा, पैरेलल होते हैं। ठीक है, और यही अगर माइनस क्यू charge होगा तो आपकी फोर्स और Electric Field जो होंगे ये क्या होंगे बेटा, एंटी पैरेलल होंगे। समझ रहे हो? हम्म, फोर्स और माइनस क्यू जो होंगे ये दोनों क्या होंगे आपके, एंड फोर्स और Electric Field जो होंगे वो क्या होंगे, एंटी पैरेलल होंगे, इन केस आपने माइनस क्यू charge जो है वो लिया। ठीक है, Electric Field अलग जा रही होगी, फोर्स उसके ऑपोजिट होगा, और इस केस में Electric Field जिधर उसी डायरेक्शन के अंदर आपकी फोर्स होगी। ठीक है, आप ऐसा भी बोल सकते हो यहाँ पे कि यहाँ थीटा की वैल्यू जो है वो जीरो डिग्री मिलेगी और यहाँ थीटा की वैल्यू पाई मिलेगी। ठीक है, तो ये तो इतनी बातें हैं, अपन कुछ भी कर सकते हैं, है ना भाई। आओ, तो यही सब बातें बेटा यहाँ पर बता रखी हैं जो हम लोग देख सकते हैं। Electric Field के कारण फोर्स फोर्स को डिफाइन कर रखा है एंड एवरीथिंग एल्स जो यहाँ पर बोली गई है। ठीक है, पॉजिटिव charge के लिए field is directed radially outwards और वो सब जो मैंने तुमको वैसे ही बोल के बता दिया। ठीक है भाई साहब, चलो तो एक सिस्टम ऑफ चार्जेस के कारण Electric Field क्या होती है, तो बेटा जैसे अपन लोग फोर्स लिख रहे थे, जैसे अपन लोग क्या लिख रहे थे, फोर्स लिख रहे थे, तो जैसे मान ले यहाँ पर मैंने प्लस क्यू charge ले लिया, एग्जाम्पल से करते हैं, यहाँ पर भी प्लस क्यू charge ले लिया। ठीक है, यहाँ पर किसी ने बोला कि माइनस क्यू ले लो, चलो माइनस क्यू ले लिया, और यहाँ पर भी किसी ने बोला कि माइनस क्यू ले लो तो माइनस क्यू ले लिया। अब हम लोगों ने है ना एक आर्बिट्रेरी पॉइंट जो है ना बेटा वो पकड़ लिया। लेट्स से कि मैंने एक पी पॉइंट जो है बेटा वो यहाँ पर ले लिया और इस पी पॉइंट के ऊपर मेरे से पूछा कि Electric Field की जो डायरेक्शन है वो क्या है। ठीक है, बोर्ड का क्वेश्चन है जो मैं अभी आप लोगों को करवा रहा हूँ। ये साइड को बेटा ए मान लेते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। अब पी पॉइंट के ऊपर जब मैं Electric Field लिखने के लिए गया तो मुझे पता क्यू के कारण जो Electric Field है उसकी डायरेक्शन क्या होगी सर, उसकी डायरेक्शन इधर होगी, रेडियली आउटवर्ड्स। इस क्यू के कारण किधर होगी सर, इधर होगी, और वैल्यू जो है वो दोनों की क्या होगी बेटा, सेम होगी। ये वाली जो लेंथ है इस लेंथ को अपन लोग कैलकुलेट कर लो। How much is this length, जल्दी बता भाई। This is root two है, ये रूट टू ए का आधा, तो root two A by two कितना हो गया बता, ए बाय रूट टू, ठीक है। ए बाय रूट टू जो है वो ये वाली लेंथ है, इसको एक्स लिख देता हूँ, ठीक है। एक्स की वैल्यू क्या है बेटा, ए बाय रूट टू। तो ये अपना वन मान लो, इसको अपन लोग टू मान लेते हैं, तो ये मैंने लिख दिया बेटा ई वन, ये मैंने क्या लिख दिया आपके लिए ई टू। अच्छा, इसको अगर टू माना है, इसको मान लिया थ्री, इसको क्या मान लिया बेटा फोर। तो थ्री के कारण जो आपकी Electric Field आएगी उसको भी मार्क कर ले। थ्री के कारण जब मैंने Electric Field देखी भाई साहब तो वो इधर ही आ रही थी, तो ये आपकी क्या हो गई ई थ्री। और जब इसके कारण देखी तो इसके कारण भी पास ही आती हुई थी क्योंकि माइनस क्यू था बेटा पी पॉइंट के ऊपर, तो यहाँ पर क्या आ गया मेरे पास में ई फोर। तो बेसिकली यहाँ पर क्योंकि Electric Field भी एक वेक्टर क्वांटिटी होती है तो हम लोग यहाँ पर भी क्या अप्लाई कर सकते हैं बच्चों, वैसे ही जो आप लोग प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन अप्लाई कर रहे थे वो बेटा आप लोग यहाँ पर भी अप्लाई कर सकते हैं और वेक्टोरियली सारी की सारी चीज़ों को सॉल्व कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं कैसे प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन यहाँ पर अप्लाई होगा। इन दोनों का नेट किया तो ये टू ई, ये भी टू ई, तो मैंने इनको ऐसे बना लिया टू ई, यहाँ पर भी क्या बेटा टू ई, और टू ई टू ई का नेट जो है वो इधर आ जाएगा, खत्म। एंगल जो है वो 90 डिग्री दिख ही रहा है। तो मेरा जो फाइनल आंसर है वो क्या हो जाएगा टू रूट टू ई। और ई की जो वैल्यू है बेटा वो कितनी है, K Q upon R square, R का मतलब एक्स स्क्वायर, एक्स की वैल्यू कितनी है बच्चों ए बाई रूट टू, तो K Q upon A by root two का स्क्वायर, इसका मतलब क्या हो गया बोलो two K Q by A square. तो मेरा जो फाइनल आंसर आएगा बेटा ई नेट, उस आंसर की वैल्यू क्या हो जाएगी बोल टू रूट टू ई, तो टू रूट टू इंटू कितना K Q upon A square into sorry two K Q by A square, तो कितना हो गया four root two K Q upon A square. ये मेरा फाइनल आंसर है भैया, देख लो पी पॉइंट के ऊपर Electric Field अगर कोई लिखवाएगा तो, समझे। इस तरह से हम लोग ये वाले क्वेश्चन करते हैं, ठीक है। Four root two K Q by A square, this is the final answer for electric field at P E net.
टू ई इधर टू ई इधर, टू ई टू ई connect to root two E, खत्म, सॉल्व कर लिया, आंसर आ गया, कोई दिक्कत नहीं। तो इस तरह से Electric Field में भी आप लोग प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन का पूर्ण उपयोग कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक, आइए, तो यही सब बातें बेटा बताई हुई हैं जो अपने को अब पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। बेटा फिजिकल सिग्निफिकेंस जो है वो बताया गया है। ठीक है, तो कंसेप्ट ऑफ Electric Field जो है उसके बारे में अगर बात करें तो it is a characteristic of the system of charges and is independent of the test charge. Test charge तो डिवाइड होकर कट गया तो बेटा उससे बिल्कुल इंडिपेंडेंट था। तो term field in physics generally refers to a quantity that is defined at every point in space and may vary from point to point. मतलब हमेशा जैसे मान ले मेरी, मैं बोलूँ मैं एक charge हूँ, मेरी Electric Field कहाँ तक है, इनफाइनाइट तक है, क्योंकि जब तक आर की वैल्यू इनफाइनाइट नहीं पहुंचेगी तब तक मेरी Electric Field जीरो नहीं होगी। मेरा इन्फ्लुएंस तो इन्फिनिटी तक है, पर बहुत दूर जाने पर वो करीब करीब क्या मान लिया जाता है, जीरो मान लिया जाता है। ठीक है, हाँ, ये कंडीशन जो है बेटा वो बताया गया है। True physical significance is however emerges only when we go beyond electrostatics. ठीक है, और इसमें अपन लोग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फिनोमिनन जो है बेटा उनको पढ़ते हैं, तब अपने को जाके असलियत जो है इसके अंदर पता लगती है Electric Field की, क्योंकि असली में बेटा जहां पर भी Electric Field एग्जिस्ट करती है ना वहां पे मैग्नेटिक फील्ड जो है वो भी एग्जिस्ट करती है, ये अपन लोग आगे जाके पढ़ते हैं। तो जब चार्जेस रेस्ट पे थे तो Electric Field की कहानी पढ़ ली, पर जब आपने कांस्टेंट वेलोसिटी से चार्जेस को मूव करा दिया तो Electric Field भी आ गई, मैग्नेटिक फील्ड भी आ गई, और वहीं अगर आप लोगों ने उनको एक्सेलरेट करा दिया तो बेटा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स आ गई। तो इतना भारी कंसेप्ट होता है ना असली में कि अभी हम लोग उस चीज़ को नहीं देख सकते। जब अपन लोग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स नाम का चैप्टर देखते हैं तब उसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यही सब लिखा है, देख field picture, accelerated motion of charge produces electromagnetic waves and so on, वो मैंने आपको वैसे ही बता दिया। ठीक है बेटा, तो इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड जब दोनों आ जाती है ना तब कहानी में दिक्कत होती है। तो कंसेप्ट ऑफ फील्ड जो है वो फैराडे ने सबसे पहले दिया था, और अब ये एक बहुत ही सेंट्रल कंसेप्ट है फिजिक्स में जो अपन लोग जानते हैं। ठीक है बेटा, हम्म। अब बात करेंगे Electric Field लाइंस की। तो Electric Field लाइंस जो है वो मैंने बनाई थी आपके लिए। जैसे मान ले प्लस क्यू charge है मेरे पास, तो प्लस क्यू charge के लिए अगर मैं Electric Field लाइंस जो है वो बना रहा था तो वो इस तरह से रेडियली कहाँ बना रहा था बेटा, रेडियली आउटवर्ड जो है उनको मैं आराम से अपने ड्रॉ कर रहा था। ठीक है, ये हमारा क्या हो गया, प्लस क्यू। अब यही मान ले माइनस क्यू charge था, तो माइनस क्यू के लिए अपन ने कैसे बना दी थी बेटा इसको, रेडियली इनवर्ड जो है उस तरह से अपन लोगों ने ड्रॉ कर दी थी अंदर आती हुई। तो हम यही बोलते हैं कि भाई they are either generated at positive और infinity and they are terminated at negative और इन्फिनिटी। समझ गए? तो जनरेट कहाँ होती है बेटा, पॉजिटिव और इन्फिनिटी, और टर्मिनेट कहाँ होती हैं, नेगेटिव और इन्फिनिटी। इस तरह से अपन लोग आराम से बोल लेते हैं, ठीक है। हाँ, ये बना हुआ है बेटा प्लस क्यू के कारण ऐसे बाहर जाता हुआ, है ना। इस एरो को ये लोग छोटा क्यों करते जा रहे हैं, क्योंकि जैसे जैसे अपन लोग दूर जा रहे हैं वैसे वैसे Electric Field का जो मैग्नीट्यूड है वो भी क्या होता जा रहा है बेटा, कम होता जा रहा है, क्योंकि आर की वैल्यू जो है वो बढ़ रही है, ठीक है। ये बात यहाँ पर आपको बताई गई है, है ना। ये हमारे किसी काम का नहीं है, इसके अंदर बस ये बताया हुआ है बेटा कि Electric Field लाइंस जो हैं वो जितनी इससे क्रॉस हुई उतनी ही इस वाले हिस्से से भी क्रॉस हो रही हैं, ये वाली बात बेटा यहाँ पर बताया है, ठीक है। दूसरी बात यहाँ पर जो सिखाई है वो क्या सिखाई गई है कि यहाँ पर जो पोर्शन है जहाँ पर बेटा density of electric field lines जो है वो ज़्यादा है, उस वाले पोर्शन के अंदर अगर हम लोग बात करें तो वहाँ पर Electric Field का जो मैग्नीट्यूड है वो भी ज़्यादा होगा, इन्फ्लुएंस भी ज़्यादा होगा। तो जैसे मान ले Electric Field लाइंस को मैं इस तरह से बनाऊँ, है ना, और मैं आप लोगों को बोलूँ कि ये Electric Field लाइन है, इसमें एक पॉइंट ए है बेटा यहाँ पे, बी पॉइंट जो है वो यहाँ पे है, तो यहाँ ज़्यादा लाइन है ना, तो हम लोग सीधे सीधे क्या बोल सकते हैं बेटा, ई ए जो है वो ग्रेटर देन होगा किससे बेटा, ई बी से। समझ गए। दूसरी बात, Electric Field लाइन जो है वो इस तरह से आपस में क्रॉस करती हुई भी आपको कभी भी नहीं मिलती हैं। क्यों नहीं मिलती हैं क्रॉस करती हुई? क्योंकि बेटा इन that case आपको दो फील्ड के डायरेक्शन एक ही पॉइंट पर मिल जाएंगे, जो कि पॉसिबल नहीं है। इस वाले पॉइंट पे अपन ऐसे टेंजेंट डालेंगे तो अपने को फील्ड का जो डायरेक्शन है बेटा वो मिल जाएगा, ठीक है। अब ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है कि एक ही पॉइंट पर दो फील्ड के डायरेक्शन हो, क्योंकि Electric Field लाइन जो है वो आपको नेट Electric Field के बारे में आइडिया जो है वो देती है, ठीक है। इसीलिए अपन लोग जब फोर्सेज भी मार्क करते हैं बेटा तो वो भी आराम से की जा सकती हैं। ये मान ले तेरी Electric Field लाइंस है, ठीक है, these are your electric field lines, और मान लेता हूँ कि यहाँ पर कोई charge जो है ना बेटा, प्लस क्यू charge जो है वो यहाँ पर रखा हुआ है, ठीक है। इन that case उस प्लस क्यू के ऊपर जो फोर्स लगेगी वो इस तरह से लग जाएगी सीधे सीधे, कोई दिक्कत नहीं आएगी, है ना। और यही मान ले यहाँ पर कोई माइनस क्यू charge रखा था, तो माइनस क्यू पे जो फोर्स है बेटा वो opposite to electric field tangentially लग जाएगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो क्योंकि डायरेक्शन बेटा सेम और एंटी पैरेलल ही होता है, इसलिए अपन लोग इन वाली लाइंस को, जो Electric Field लाइंस अपन लोग बना रहे हैं, इसको अपन लोग इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्स भी बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं बेटा इसको अपन लोग, इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्स। तो ये दोनों ही इसके नाम होते हैं, either you call it electric field lines और you call it electric lines of force, वो आप लोगों की पर्सनल चॉइस है, जो भी आप इसका नाम रखना चाहते हैं, ठीक है। ये कंसेप्ट जो है इसका अंडरलाइन कंसेप्ट है जो अपने को पता हो, क्लैरिटी है। तो ये आपकी Electric Field लाइंस का जो एक मेजर मतलब क्या बोलते हैं प्रॉपर्टीज हैं ये वो हैं। साथ ही बेटा इंटरसेक्ट नहीं करती, कट नहीं करती हैं, क्लोज लूप्स में एग्जिस्ट नहीं करती हैं, ठीक है। हाँ, do not exist in close loops.
ठीक है, इनका एग्जिस्टेंस क्लोज लूप में नहीं होता। पॉजिटिव या इन्फिनिटी से जनरेट होंगी, नेगेटिव के ऊपर जाकर टर्मिनेट होंगी, अदरवाइज तो चलती रहेंगी अनंत तक। ठीक है, चलो भाई, ये सब बातें जो हैं वो यहाँ पर लिखी हैं जो अपन लोग जानते हैं बहुत अच्छे से। ये बेटा एरिया वगैरह का आप लोगों को करना नहीं है, तो इसलिए कोई टेंशन वाली बात नहीं है। मैंने आपको बता दिया कि जो एरिया मार्क कर रखे हैं वो किस तरह से थे। ठीक है भाई, ये सब बातें बेटा यहाँ पर भी बताई गई हैं, कैसे पॉजिटिव charge और नेगेटिव charge को लिया गया है। इसमें कुछ स्पेशल डायग्राम आप लोगों को देखने को मिलेंगे, वो मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ। देखो प्लस क्यू प्लस क्यू अगर ले लेंगे बेटा तो आपको कुछ इस तरह की Electric Field लाइन्स जो हैं वो मिलेंगी, ध्यान रखना। और ऐसे प्लस क्यू माइनस क्यू अगर सेम मैग्नीट्यूड के charge हैं बेटा तो इसको अपन लोग डाइपोल भी बोलते हैं। इसका अपन लोग प्यार से क्या नाम रख देते हैं बेटा, डाइपोल। तो इसे अपन लोग डाइपोल बोल देते हैं। और ये जो डाइपोल आप लोग देख रहे हैं इसके अंदर देखो पॉजिटिव से जनरेट हुई, नेगेटिव पे टर्मिनेट हुई। और अगर दोनों पॉजिटिव हैं तो मिल नहीं रही है, ऐसे ही नेगेटिव का भी इस तरह से बन जाएगा, एरोज की जो डायरेक्शन है वो चेंज हो जाएंगी। ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात इसमें नहीं आती है। आप लोग देख सकते हैं E F L do not form any close loops, this follows from the conservative nature of electric field. बेटा आपकी जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेज होती हैं वो कंजर्वेटिव होती हैं, क्लोज लूप के अंदर जो वर्क डन है आप लोगों का वो जीरो क्या होता है, आता है कि नहीं आता, कुछ पता नहीं है तुम्हें कंजर्वेटिव के बारे में। ठीक है, यही लिखा हुआ है। ठीक है, two field lines can never intersect each other, field lines start from positive charges and at negative charges, सारी बातें वही जो मैं आप लोगों को बोलता आ रहा हूँ। ठीक है भाई, चलो, और इसके बाद में जो चर्चा होती है वो किसकी है, इलेक्ट्रिक फ्लक्स की। देखो भाई, तो फ्लक्स के बारे में जब बात की तो हमने क्या बोला, फ्लक्स को आप लोग इस तरह से देखें कि फ्लक्स क्या है बेटा, number of electric field lines हैं। फ्लक्स क्या है आपकी, number of electric field lines हैं जो कि किसी सरफेस से पास कर रही हैं। बेसिकली एनर्जी क्या होता है ना कि जो आपकी Electric Field लाइंस होती है ना बेटा, वो एनर्जी अपने आप में कैरी करती है। ठीक है, तो एनर्जी जितनी भी कैरी करती है ना वो सब Electric Field लाइंस होती हैं। ठीक है, carried by electric field lines. और ये जो बेटा आपकी Electric Field लाइंस एनर्जी को कैरी करती हैं, जब भी ये किसी सरफेस को क्रॉस करती हैं तो अपन लोग उसका अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भाई कितनी एनर्जी जो है वो सरफेस के थ्रू जा रही है। तो हम लोग count of number of electric field lines को ही फ्लक्स बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं बेटा, count of number of electric field lines is called flux. ठीक है बेटा, इसका अपन ने क्या नाम रख रखा है, फ्लक्स जो है वो नाम रख रखा है। ठीक है, we define analogous quantity, call it electric flux. ठीक है, और इस इलेक्ट्रिक फ्लक्स की जो हम लोग वैल्यू लिखते हैं बेटा फाई से रिप्रेजेंट करते हैं, और इसको अपन लोग क्या लिखते हैं बेटा, Q inside upon epsilon naught या फिर integration of E dot D L.
इस तरह से अपन लोग इसकी वैल्यूज़ को लिख सकते हैं, यानी कि ये Electric Field पे और बेटा एरिया के ऊपर डिपेंड करती है और उनके बीच में जो एंगल बनता है उसके ऊपर भी डिपेंड करती है, ठीक है। E for electric field, A for area. अब अगर बेटा Electric Field और एरिया के बीच में बनने वाले एंगल पे भी डिपेंड करेगी, और यहाँ से एक और चीज़ जो मुझे पता लगती है वो क्या है कि एरिया जो है वो मेरे को एक वेक्टर क्वांटिटी की तरह लेना है, राइट। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए हम लोगों ने क्या किया बेटा, ऐसा बोला कि एरिया क्योंकि एक वेक्टर है तो अपन लोगों को जो सरफेस है ना बेटा उसके हिसाब से हमेशा एरिया की एक डायरेक्शन को मान के चलना पड़ता है, पॉजिटिव नेगेटिव जो भी है। तो अगर आपके प्लेनर सरफेसेस होते हैं, है ना, तो अपन लोग क्या करते हैं, आउटवर्ड नॉर्मल को अपन लोग क्या मान लेते हैं बेटा, एरिया वेक्टर की डायरेक्शन, ठीक है। आउटवर्ड नॉर्मल जो है उसको अपन लोग एरिया वेक्टर की जो डायरेक्शन है उसको बढ़िया से एकदम मान के चलते हैं, ठीक है। ऐसे ही मान ले तेरे पास में डिस्क हो गई, है ना, तो आउटवर्ड नॉर्मल जो है ना उसी को तू एरिया वेक्टर की जो डायरेक्शन है वो मान ले, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना। वहीं जो आपके क्लोज सरफेसेस होते हैं उसके अंदर आप लोग बेटा नॉर्मल डाल लो किसी भी पॉइंट के ऊपर, ठीक है, वो सब आपके एरिया वेक्टर की जो है वो डायरेक्शन हो जाएगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना भाई। तो इस तरह से हमेशा पैरेलल टू Electric Field जो है वही आप लोगों का क्या आ जाता है बेटा, एरिया वेक्टर जो है वो आ जाता है और आपको कोई दिक्कत जो है वो नहीं आती है, ठीक है। इस तरह से ये सब कहानी जो है वो बना सकते हो। ये आपका एरिया वेक्टर जहाँ भी है, पीछे बनाना है पीछे बना लो, डॉट बना लो, क्रॉस बना लो, सारी की सारी चीज़ें कर लो। तो ऐसे एरिया वेक्टर को आपको फिक्स करना पड़ता है, चाहे ऊपर फिक्स कर लो, चाहे कहाँ फिक्स कर लो बेटा, नीचे फिक्स कर लो, पर जिस भी डायरेक्शन में फिक्स करो उस डायरेक्शन से चिपक के चलो पूरा शुरू से लेकर एंड तक, समझे। तो ये सब बातें आप लोगों को यहाँ पर पता होनी चाहिए, राइट, ठीक है। यही सब बता रखा है बेटा। देखो Electric Field और एरिया, डेल्टा एस जो है वो यहाँ पर एरिया है, तो सीधे सीधे लाइंस जो है वो पास हो रही हैं मजे से। इसको आप लोगों ने थोड़ा सा ओरिएंटेशन को चेंज किया तो बेटा लाइन जो है उसी के हिसाब से चेंज हो गई पास होना। तो ये जो सब डिपेंडेंसी है ये अपने को ऐसे ही पता लगती है। तो जैसे मान ले मेरे पास में कोई इस तरह की मान ले डिस्क थी और इस वाली डिस्क के थ्रू मैंने क्या किया बेटा, कुछ Electric Field लाइंस को इस तरह से पास करा दिया। मान ले ये मेरी Electric Field लाइंस हैं जो यहाँ पर <clears throat> पास कर रही हैं, है ना। और ये वाला जो एंगल है ना बेटा, this angle is given to me as thirty degree, ये आप लोगों की Electric Field है, ठीक। और मेरे से पूछा फ्लक्स की जो वैल्यू है वो बताओ, तो मैं जब फ्लक्स लिखूंगा ना तो ई ए कॉस थर्टी लिखूंगा क्या, ये बताओ सबसे पहले तो। अब जैसे ही मैंने ये लिखा तो ये हो गया गलत। क्यों हो गया? क्योंकि बेटा एरिया जो अपन लोग लेते हैं और Electric Field जो अपन लोग लेते हैं उनके बीच का एंगल जो है वो लेना होता है। तो सबसे पहले तो ये देख, ये अगर तेरी डिस्क है तो एरिया वेक्टर तो इधर होगा भाई साहब, और अगर एरिया वेक्टर आप लोगों का इधर होगा तो ई और ए के बीच में जो एंगल है, ये ई है और ये आपका ए है, तो ये एंगल तो यार सिक्सटी डिग्री हो जाएगा ना। तो इसीलिए ये लिखना क्या हो जाएगा बेटा आपका गलत हो जाएगा। और जो सही चीज़ होगी वो क्या होगी, ई ए कॉस सिक्सटी।
सही चीज़ जो होगी वो क्या होगी बच्चों, ई ए कॉस सिक्सटी होगी, और हमारे पास में जो आंसर है वो क्या आ जाएगा, ई ए बाय टू। तो that's how the answer will come out, ठीक है। इस तरह से जो आपका आंसर है वो निकल के आएगा ई ए बाय टू के बराबर। तो this is how you are going to do it, right, है ना। ये बात का ध्यान रखना। यही सब चीज़ें बेटा इसके अंदर लिख के समझा रखी है मैंने आप लोगों को, वैसे ही ये वाली बात जो है वो समझा दी है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं, है ना, है ना। ये देखो बेटा, ये एरिया वेक्टर को लेने का तरीका है, ऐसे शीट रख दी तो उसमें ये एरिया वेक्टर, ठीक है। ये आपकी सरफेसेस हो गई, सरफेसेस के हिसाब से नॉर्मल जो है बेटा वो डाल रखी है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। थ्री डी फिगर वगैरह जो होते हैं वो, है ना, ये बात ध्यान रखना। ये देख बेटा फाई की value E D A cos theta के थ्रू समझा रखी है, और सारी की सारी चीज़ें वही सब चीज़ें लिखी हैं बेटा। एरिया जो है आउटवर्ड नॉर्मल के थ्रू रिप्रेजेंट करो एंड एवरीथिंग, वो सब मैंने तुम्हें बोल के वैसे ही समझा दी, तो आप लोगों को कोई दिक्कत उसमें नहीं आएगी, ठीक है मेरे बच्चों, है ना। यहाँ पर बेटा देखो फ्लक्स की यूनिट वूनिट जो है वो लिखी हुई है, है ना। पहले तो Electric Field आ गई, उसके बाद में क्या आ गया, एरिया, तो न्यूटन पर कूलम मीटर स्क्वायर, है ना, तो एन एम स्क्वायर पर कूलम, इस तरह से भी आप लोग इसकी जो यूनिट है बेटा वो लिख सकते हैं बिना किसी समस्या के। ये बात सब लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है। दूसरी बात, जब हम लोग बेटा फ्लक्स को और अलग तरह से डिफाइन करते हैं तो अपन लोग फ्लक्स को किस तरह से लिखते हैं, मैंने आप लोगों को बताया था, तो वो आगे जाके अपन लोग उसको गॉस लॉ के अंदर पढ़ेंगे। आगे जाके उसको अपन लोग किसके अंदर पढ़ेंगे, गॉस लॉ के अंदर। तो इस वाली चीज़ की आप लोग बिल्कुल भी चिंता मत करना कि किस तरह से गॉस लॉ की एप्लीकेशन की गई है, क्योंकि जब गॉस लॉ आएगा ना बेटा तब अपन लोग उसमें ये चीज़ पढ़ेंगे कि फाई की जो वैल्यू है वो क्या होती है, Q inside upon epsilon naught से भी दी जाती है। तो वो बेसिकली एक एप्लीकेशन ऑफ फ्लक्स है जिस पार्ट को हम लोग देख रहे होंगे अलग से, तो आप लोग उस चीज़ की जो चिंता है वो बिल्कुल भी नहीं करेंगे, ठीक है मेरे बच्चों, है ना। और इसके बाद में जो हमारा पार्ट आता है वो पार्ट आता है किसका बच्चों, इलेक्ट्रिक डाइपोल का, ठीक है। तो भाई देख लो इलेक्ट्रिक डाइपोल के अंदर क्या होता है। डाइपोल के बारे में बेटा जब हम लोग बात करते हैं तो डाइपोल क्या है ये मैं आप लोगों को बता दूं। एक तो है बेटा प्लस क्यू charge, दूसरा क्या है बच्चों आप लोगों का माइनस क्यू charge, और इनके बीच में जो डिस्टेंस है वो है बेटा टू ए, ठीक है। यानी कि charges of the same magnitude, charges का मैग्नीट्यूड कैसा लेना है बेटा आपको, सेम लेना है। डायरेक्शन क्या लेना है बेटा, मतलब मैग्नीट्यूड तो सेम है, नेचर क्या लेना है, ऑपोजिट। तो ऑपोजिट नेचर और मैग्नीट्यूड की बेटा जब बात आएगी तो वो कैसा, सेम। ये आपका डाइपोल होता है और डिस्टेंस उनके बीच में टू ए अगर होगी तो अपन ने उसका नाम क्या रख रखा है बेटा, डाइपोल। तो दुनिया में डाइपोल ही डाइपोल है। अगर आप लोग वैसे कंपेयर करेंगे तो भाई N A plus C L minus water, ठीक है भाई, N A plus C L minus, water की अगर बात करूं तो एच टू ओ होता है। एच टू ओ को अपन लोग इस तरह से भी लिख सकते हैं, ओ यहाँ बना लो और बेटा ये एच हो गया और यहाँ पर क्या हो गया, ये एच हो गया। तो यहाँ ये माइनस माइनस और ये प्लस प्लस, तो यहाँ पर भी बेटा जो डाइपोल है वो बन जाता है। अब डाइपोल की खास बात क्या होती है कि उसके पास में होता है बेटा एक डाइपोल मोमेंट, ठीक है। और ये जो डाइपोल मोमेंट होता है, है ना, इसको अपन लोग रिप्रेजेंट करते हैं पी से। एक वेक्टर क्वांटिटी होती है। कैसी क्वांटिटी होती है बेटा? एक वेक्टर क्वांटिटी होती है जिसके अंदर अपन लोग जो वैल्यू लिखते हैं डाइपोल मोमेंट की, वो क्या लिखते हैं बेटा, Q multiplied by two A. ये हमारी वैल्यू होती है। Basically charge multiplied by the length of the dipole जो है, ये हमारी वैल्यू होती है किसकी, डाइपोल मोमेंट की। तो Q into two A is the dipole moment, ठीक है। डाइपोल मोमेंट की जो डायरेक्शन है, जब वो हम लोग देते हैं बेटा, तो वो वाली डायरेक्शन हमारी कहाँ से आती है, नेगेटिव टू पॉजिटिव charge, ठीक है। यानी कि माइनस क्यू से प्लस क्यू की तरफ जो आपकी डायरेक्शन है वो आप लोगों को मिलती है। तो अगर मैं मार्क करना चाहूँ डाइपोल बना के डायरेक्शन, ये मान ले बेटा प्लस क्यू है और ये क्या है बेटा तेरे पास में मान ले माइनस क्यू है, और मैं अगर डायरेक्शन मार्क करना चाहूँ तो माइनस क्यू से प्लस क्यू की तरफ ये आपके डाइपोल मोमेंट की जो डायरेक्शन है बेटा वो होगी। This is how you are going to mark the direction, ठीक है। ये आपका डाइपोल मोमेंट होता है बेटा, ठीक है ना, वेक्टर क्वांटिटी है, ध्यान रखें। तो अगर यहाँ पे मेरे से कोई डाइपोल मोमेंट पूछेगा तो ये मेरे पास में बन गया माइनस प्लस का, ठीक है, ये वाला, और ऐसे ही ये बन गया मेरे पास माइनस प्लस का, तो ये पी की डायरेक्शन क्या हो गई बेटा इधर, इसमें पी की डायरेक्शन क्या हो गई इधर, तो नेट डाइपोल मोमेंट यहाँ आ गया, देख पी नेट, समझ रहे हो। तो आप लोग ऐसे डाइपोल मोमेंट वगैरह की जो प्रॉपर कैलकुलेशन है वो भी कर सकते हो कि भाई ये भी पी है, ये भी पी है, तो यहाँ पर आपके पास में जो पी नेट है उसकी वैल्यू आ जाएगी। पूरा वेक्टोरियल चलता है मामला, तो आप लोग बहुत आराम से उस वाली चीज़ को निकाल सकते हैं। प्रिंसिपल ऑफ सुपर पोजिशन वगैरह जो है वो अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत इसके अंदर नहीं आती है, ठीक है। ध्यान रखें इलेक्ट्रिक डाइपोल में टोटल charge जो है वो जीरो होता है, एक प्लस क्यू एक minus Q, same magnitude opposite nature, तो हमेशा आंसर क्या आएगा बेटा, जीरो आएगा, ये बात ध्यान रखना। दूसरा जो इसमें एक और बेटा हम लोग अजम्पशन मानते हैं वो क्या है, at distance is much larger than the separation of the two charges forming a dipole, ठीक है, ध्यान रखना। ऐसे डिस्टेंसेज जो कि आपके चार्जेस के सेपरेशन जो है, टू ए का जो सेपरेशन है उससे भी बड़े हैं, field due to Q and minus Q nearly cancel out, मतलब जो फील्ड हो रही है क्यू और माइनस क्यू की वो बेटा कैंसिल आउट हो जाती है। तो ये एक चीज़ है जो अपन लोगों को पता होनी चाहिए, ठीक है। बाकी फील्ड भी जनरेट होगी, पोटेंशियल वगैरह भी जनरेट होगा, जैसे अपन लोग आराम से निकाल लेंगे बिना किसी समस्या के, ठीक है भाई साहब। तो फील्ड जो है इलेक्ट्रिक डाइपोल की, जब उसके बारे में हम लोग बात करते हैं तो थोड़ा सा उसको देख लो क्या किया गया है और कैसे किया गया है। आइए तो बेटा ये मान लेता हूँ अगर आपके पास में प्लस क्यू charge है और यहाँ मान लेता हूँ बेटा आपके पास में एक माइनस क्यू charge मौजूद है और इनके बीच की जो डिस्टेंस है बेटा वो टू ए है।
ठीक है, सेंटर से अपन लोग एक पॉइंट जो है बेटा वो कंसिडर कर लेते हैं। ये सेंटर वाली लाइन है और सेंटर वाली लाइन से मान ले यहाँ पर एक पी पॉइंट जो है वो मैंने ले लिया, इससे जो ये डिस्टेंस है बेटा वो मैंने क्या ले ली, आर। ठीक है, तो सेंटर वाली लाइन से पी पॉइंट की जो डिस्टेंस है वो क्या ले लिया मैंने, आर ले ली है। और अब इन दोनों के कारण हम लोग जो Electric Field है ना बच्चों वो लिखने वाले हैं। ठीक है, प्लस क्यू के कारण बेटा पी के ऊपर जो Electric Field होगी उसकी डायरेक्शन ये होगी, प्लस क्यू दूर जाती हुई, और माइनस क्यू के कारण जो Electric Field होगी उसकी ये होगी बेटा E due to minus Q पास आती हुई। ठीक है, Electric Field की वैल्यू होती है K Q by R square. अगर मैं डिस्टेंस नापूँगा बेटा प्लस क्यू से, तो प्लस क्यू से मेरी जो डिस्टेंस है वो कितनी हो जाएगी बेटा, ये वाली डिस्टेंस, यानी कि R plus A P point तक की। और वही डिस्टेंस अगर मैं यहाँ से नापूँगा माइनस क्यू से, तो ये डिस्टेंस ए है और बेटा ये डिस्टेंस आर है, तो ये टोटल डिस्टेंस क्या हो जाएगी, आर माइनस ए। ये डिस्टेंसेस का भी ध्यान रखना हमारे लिए बड़ा ज़रूरी होता है बेटा, आर प्लस ए और क्या आ गई, आर माइनस ए। तो ये डिस्टेंसेस जो है बेटा वो मैंने मार्क कर ली और अब Electric Field लिखने की कोशिश की, तो मैंने क्या लिखा, E due to plus Q, जल्दी बोलो उसकी वैल्यू क्या हो गई, K Q upon R square. R की वैल्यू कितनी बेटा, आर प्लस ए का होल स्क्वायर। और इसी तरह से क्या लिखूँगा बेटा मैं, E due to minus Q, उसकी वैल्यू क्या आ गई बोल, K Q upon R minus A का होल स्क्वायर। बोलो आएगा कि नहीं। इनकी खास बात क्या थी बेटा कि इनके डायरेक्शंस ऑपोजिट हैं, इनके जो डायरेक्शंस हैं वो क्या हैं बच्चों, ऑपोजिट हैं। And because the directions are opposite, इसी कारण से यहाँ पर क्या हुआ बेटा, जब ई नेट लिखी गई तो हमने इनको घटाया, E due to plus Q और E due to minus Q जब मैंने लिखा, मैग्नीट्यूड वाइज जब देखा तो E plus Q minus of E minus Q जो है वो लिखा गया। और फाइनली क्या लिखा गया बेटा देखो, K Q upon R plus A का whole square minus K Q upon R minus A का होल स्क्वायर, ये क्वांटिटी लिखी गई। ठीक है बेटा, ये क्वांटिटी लिखी गई, समझ रहे हो। जब ये क्वांटिटी लिखी और सॉल्व किया तो बेटा फिर से ये देखो, यही सब चीज़ें सॉल्व करके यहाँ पर बता रखी हैं, तो आप लोग कोई चिंता नहीं करेंगे। हम लोग जो अभी यहाँ पर बेटा Electric Field की कैलकुलेशन कर रहे हैं वो एक एक्सियल पॉइंट के ऊपर कर रहे हैं, for a point on the axis of the dipole. ठीक है, हाँ, पॉइंट ऑन द एक्सिस।
of dipole, समझ गए। तो डाइपोल की एक्सेस वाला पॉइंट है जिसके बारे में हम लोगों ने चर्चा की है। इसको बेटा जब हम लोग सॉल्व करते हैं, आगे जाते हैं, तो देखिए एक अजम्पशन यहाँ पर लिया जाता है R very very greater than A. क्या अजम्पशन लिया जाता है? R very very greater than A, क्योंकि जब इसको सॉल्व करते हैं अपन लोग तो बेटा ये हमारे पास आता है R square minus A square का होल स्क्वायर वाली क्वांटिटी जो है वो हमारे पास बन के आती है जब इसको अपन लोग सॉल्व करते हैं। तो ये जो मैंने स्टेप किया है इसके अंदर जो क्वांटिटी बन के आएगी वो क्या आएगी, R square minus A square का होल स्क्वायर, और ऊपर में क्या आ जाएगा बेटा फोर के क्यू, है ना, फोर के क्यू ए। तो हम लोग क्या लिख सकते हैं जल्दी बोलो, हम्म, ये मेरे पास में आ जाएगा E net is equal to four K Q A divided by R square minus A square का होल स्क्वायर आ जाएगा बेटा, है ना। और इसमें अजम्पशन क्या लग जाएगा, R is very very greater than A वाला। जैसे ही ये अजम्पशन लगे ना बेटा तो ए स्क्वायर वाली जो टर्म है वो आपकी उड़ जाएगी, ठीक है। ये वाली टर्म आप लोगों की खत्म हो जाएगी। ये टर्म खत्म होते ही आपके पास आर की पावर फोर बचेगा नीचे, ठीक है। क्या बच जाएगा बेटा, आर की पावर फोर आप लोगों के पास में बच जाएगा। यहाँ पर बेटा एक आर और आएगा, वो यहाँ पर खाया हुआ है, ठीक है। फोर के क्यू ए आर अगर लिखूं ढंग से तो यहाँ पर एक आर और आता है, ठीक है। तो आर स्क्वायर की पावर जब हम लोग देखते हैं तो आर की पावर फोर बन जाता है, तो ये क्या हो गया, four K Q R divided by R की पावर फोर। एक आर से एक आर गया तो थ्री बन गया बेटा, तो ये क्या लिखा हुआ है, फोर के क्यू ए भी लिखा हुआ था यहाँ पे, ए अपॉन आर का क्यूब। अब फोर के क्यू के अंदर बेटा अगर मैं डाइपोल मोमेंट की टर्म भी बनाना चाहूँ, पी, पी की वैल्यू क्या आती है बेटा, टू क्यू ए, राइट। ये टर्म यहाँ पे बना ले, तो कैसे लिख लेगा इसको, two into two Q A, two K into two Q A, ऐसे लिख ले इसको, चलेगा। और ये डिवाइडेड बाय क्या कर ले बेटा, आर क्यूब। तो तू क्या देखेगा कि ये टू क्यू ए वाली जो टर्म है बेटा, ये वाली टर्म किसके अंदर कन्वर्ट हो गई तेरी, पी के अंदर कन्वर्ट हो गई, और तेरे पास में क्या आ गया, two K P upon R cube. ये तुम्हारे पास में जो आंसर है वो आ गया, ठीक है। ध्यान दीजिए, ये electric field due to a dipole आपके पास में आ गई है ऑन एन एक्सियल पॉइंट पर। जब आप लोगों ने इसकी डायरेक्शन देखी तो आप लोगों को दोबारा से मजा आया। अब देख डायरेक्शन यहाँ पर ध्यान दें, ठीक है, आप इसकी डायरेक्शन के ऊपर ध्यान दीजिए। जब आप इसकी डायरेक्शन देखोगे ना बेटा, तो डायरेक्शन बहुत जोरदार चीज़ है, है ना। Let's look at the direction, ध्यान दें, माइनस क्यू charge पास में मौजूद है और प्लस क्यू charge जो है वो दूर मौजूद है। तो आप लोगों को खुद को पता है कि ऐसे में माइनस क्यू charge की जो फील्ड है बेटा वो ज़्यादा होगी, मतलब कि जो Electric Field की नेट डायरेक्शन आएगी, ई नेट जो आएगी वो आप लोगों की इस वाली डायरेक्शन में आएगी, मतलब उसी डायरेक्शन में आएगी जिस डायरेक्शन में आप लोगों का डाइपोल मोमेंट है, ठीक है। तो आपकी जो नेट Electric Field आती है it is always in the direction of dipole moment. ये एक पॉइंट यहाँ पर आप लोगों से पूछा जाता है और आप लोगों को पता होना चाहिए। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कि E net is always In the direction of dipole moment, जैसा कि हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं। ठीक है बेटा, हाँ दिख गया ना तेरे को। हम्म, अपन लोगों ने जो पॉइंट माना है वो किधर को माना है, देख इस वाले केस के अंदर हम लोग जब पॉइंट को देखते हैं तो इस तरफ माना है, क्यू के इस तरफ माना है। ठीक है, तो टोटल फील्ड एट पी जो इन लोगों ने निकाली है वो इन लोगों ने प्लस क्यू की ज़्यादा होगी बेटा, माइनस क्यू की जो है वो कम होगी। तो हमारे पास जो आंसर आया फाइनली वो कैसा आ गया, पॉजिटिव आ गया, यानी कि फील्ड की डायरेक्शन के अंदर ही आ गया, तो कोई दिक्कत ही नहीं है भाई। इधर भी पॉइंट था तो भी डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन इधर ही थी, और इधर पॉइंट था तो भी डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन इधर थी, और जो नेट फील्ड आई वो इधर ही आ गई, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हमेशा जो बेटा पी की डायरेक्शन है इस वाली डायरेक्शन में, इसी डायरेक्शन में आप लोगों की फील्ड आती है, ये वाली बात ध्यान रखिएगा। ठीक है, अब इसी तरह से जब हम लोग इसके अंदर बेटा इक्वेटोरियल प्लेन के ऊपर, किसके ऊपर, इक्वेटोरियल प्लेन के ऊपर हम लोग Electric Field निकालने की बात करते हैं, तो इक्वेटोरियल प्लेन के अंदर और ज़्यादा मजा आता है। अच्छा कैसे मजा आता है इक्वेटोरियल प्लेन में, ये मैं आप लोगों को बताता हूँ, सुनो। इक्वेटोरियल प्लेन के अंदर क्या होता है, जैसे मान लो ये आप लोगों का प्लस क्यू है और यहाँ पर क्या था बेटा आप लोगों का माइनस क्यू, और यहाँ पर हम लोगों ने कोई पॉइंट जो है वो पी कंसिडर कर लिया। अब प्लस क्यू के कारण जो Electric Field है बेटा वो इधर हो गई, और माइनस क्यू के कारण जो आप लोगों की Electric Field है बेटा उसकी डायरेक्शन इधर हो गई। ये आपकी ई किसके कारण हो गई, माइनस क्यू के कारण, करेक्ट। ठीक है, ये वाली डिस्टेंस हम लोग जानते ही हैं, ये वाली डिस्टेंस हम लोग क्या लेके चलते हैं बेटा, टू ए लेके चलते हैं। ठीक है, ये हम लोग मान ले एक्स जो है वो ऊपर चले गए, राइट। अब अगर तू ध्यान से देखेगा ई प्लस क्यू वाली चीज़ को और ई माइनस क्यू वाली चीज़ को, तो तेरी जो Electric Field है वो इस डायरेक्शन में आएगी ई नेट। देख पा रहे है ना भाई, ये वाली डिस्टेंस भी ए है, ये वाली डिस्टेंस भी ए है, तो ये वाली जो डिस्टेंस है ये क्या आएगी, x square plus a square. ऐसे ही बेटा ये वाली डिस्टेंस भी क्या आ जाएगी, under root x square plus a square, जो हम लोग साफ साफ देख पा रहे हैं। ठीक है, है ना। इसमें बेटा जो आपके वर्टिकल कंपोनेंट्स हैं वो तो कैंसिल आउट ही हो जाएंगे आपस में, ये भी कट जाएगा और ये भी कट जाएगा, हमारे किसी काम का नहीं रहेगा। और जो आपकी Electric Field के ये वाले कंपोनेंट्स हैं, ये वाले कंपोनेंट आपके एडअप हो जाएंगे। ठीक है, तो ई नेट जो है वो साफ साफ यहाँ पर दिख रहा है कि हमें horizontal components are being added, जबकि आपके जो बेटा वर्टिकल कंपोनेंट्स हैं उनके साथ में क्या हो गया, वो कैंसिल आउट हो गए, तो हमें कोई दिक्कत नहीं आई। अब जब मैंने ई नेट की वैल्यू लिखी तो हम लोग आराम से लिख सकते हैं बच्चों, किसी भी एक एंगल को थीटा मान लो और थीटा मान के उस वाले एंगल के हिसाब से चीज़ों को सॉल्व कर लो। ठीक है, जैसे मान ले मैंने इस वाले एंगल को क्या मान लिया था, थीटा, तो ये एंगल भी थीटा हो जाएगा, है ना बेटा। ये एंगल थीटा मान लिया तो ये एंगल भी क्या हो जाएगा, थीटा। तो बेसिकली ई कॉस थीटा दो बार आप लोगों को लेना है, टू ई कॉस थीटा जो है बेटा वो वाली वैल्यू हमें लिखनी है, है ना। और ई की जो वैल्यू है वो मेरे पास में कितनी है बेटा, के क्यू, है ना, divided by R square. R की वैल्यू कितनी बेटा, under root of x square upon a square, ठीक है। अब इस ट्राइंगल में अगर तेरे से कोई कॉस थीटा लिखवाएगा तो तू कॉस थीटा की वैल्यू जो है बेटा वो भी लिख सकता है। कॉस थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी भाई, बेस कितना है ए और हाइपोटेन्यूज कितना है under root of a x square plus a square, तो कॉस थीटा भी लिख ले a upon under root of x square plus a square. अब बेटा जब हम लोग इसके अंदर वैल्यूज डालते हैं, कॉस थीटा की वैल्यू भी यहाँ पर पुट करते हैं और इसको सॉल्व करने के लिए जाते हैं, तो हमारे पास जो आंसर है वो सीधे सीधे निकल के आ जाता है, हमें कोई दिक्कत नहीं आती। ये हमारे पास में जो रिजल्ट है बेटा, ये हम लोग रिजल्ट जो है उसको लिख सकते हैं, और जो रिजल्ट है वो क्या आ जाता है, टू क्यू ए मतलब पी, तो हमारा जो आंसर है वो आ जाता है K P upon R cube with a minus sign. क्या आंसर आ जाता है बेटा, K P upon R cube with a minus sign. ये हम लोगों का आंसर कहाँ चला गया, हाँ इधर। तो जब सॉल्व करते हैं तो ई नेट जो हमारे पास में आता है वो कितना आ जाता है, K P upon R cube. Minus के साइन का जो बेटा यहाँ पर सिग्निफिकेंस है वो ये है कि हमारे डाइपोल मोमेंट की डायरेक्शन देखो किधर है। डाइपोल मोमेंट की डायरेक्शन बच्चों ये वाली डायरेक्शन है, जबकि जो Electric Field है उसकी डायरेक्शन ये है। तो this is the direction of dipole moment, this is the direction of electric field, दोनों ही अलग अलग हो गए। अब ये दोनों बच्चों अगर अलग अलग हो गए हैं तो इसका मतलब यहाँ पर कौन सा साइन आना चाहिए, माइनस का साइन आना चाहिए, जो मैं यहाँ पर सीधे सीधे देख सकता हूँ। तो ये हो गया minus K P upon R cube जो हम लोगों ने यहाँ पर देखा है, ठीक है। तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखना होता है अपने को। थीटा वीटा ले लो, अब हो सकता है थीटा यहाँ से ना मान के बेटा यहाँ से थीटा मान के कर दिया हो, हो सकता है थीटा यहाँ से ना मान के यहाँ पर लेकर कर दिया हो, तो उन चीज़ों की आप लोग चिंता मत करना, डेरिवेशन है, आप लोग कैसे भी कर सकते हैं, कोई उसके अंदर चिंता वाली बात नहीं है, ठीक है, है ना। हाँ ये तो डिपेंड करेगा। अब देख यहाँ यहीं पर थीटा माना है तो कोई दिक्कत ही नहीं है अपने को। कॉस थीटा की वैल्यू तो लिखनी अब तुम्हें आनी चाहिए, अब तुम्हें कॉस थीटा ही लिखनी नहीं आती तो बेटा अपन तो कुछ नहीं कर सकते, है ना भाई। कॉस थीटा वीटा तो लिखना आना ही चाहिए। तो ई की वैल्यू K Q upon R square, मतलब इसका पूरा का पूरा स्क्वायर, कॉस थीटा अपन ने लिखना तेरे को बता ही दिया। जब इनको आपस में मल्टीप्लाई करेगा तो पावर क्या बन जाती होगी, सोच, x square plus a square की पावर क्या हो जाती होगी, थ्री बाई टू। उसको अपन लोग सॉल्व करते हैं, आंसर जो है वो ये दिखता है। अब इसमें और मजे की बात ये दिखती है कि जो ई है ना बेटा, वो तुम्हारी inversely proportional to R cube नजर आती है। यहाँ पर भी पिछले फॉर्मूले में देख, यहाँ पर भी क्या नजर आई थी, ई जो है वो यहाँ भी तुम्हें inversely proportional to R cube ही नजर आई थी, समझ गए। तो ये अपने आप में बहुत जोरदार बात है जो आपको ई की जो इनवर्स प्रोपोर्शनलिटी दिखती है किसके साथ, आर क्यूब के साथ में, ठीक है। ये सब वैल्यूज पुट करके हमें ये कहानी के बारे में पता लगता है। ये सब वही लिखा हुआ है जो मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ, चिंता ना करें। तो देख, notice the important point that the dipole field at large distances falls off not as one by R square but as one by R cube.
आर स्क्वायर की जगह वन बाय आर क्यूब की तरह जाती है, ये बात ध्यान रखिएगा। Magnitude and direction of the dipole field depend not only on the distance but also on the angle between the position vector, उसके ऊपर भी बेटा डिपेंडेंसी होती है, ठीक है। डाइपोल का जो फिजिकल सिग्निफिकेंस है वो मैंने अभी आपको बताया था, पानी का मॉलिक्यूल ले लो तो दुनिया में हर चीज़ जो है वो डाइपोल ही है। इसमें बेटा दो मॉलिक्यूल्स के बारे में बताया गया है, एक तो होते हैं आपके पोलर मॉलिक्यूल्स, दूसरे क्या हो जाते हैं आपके नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स, ठीक है। तो जो पोलर मॉलिक्यूल्स होते हैं उनकी अगर मैं बात करूं तो उनके पास में एक परमानेंट इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट जो है बेटा वो मौजूद होता है, ठीक है। तो पोलर क्या होते हैं, जिनके पास में एक परमानेंट डाइपोल मोमेंट मौजूद है। नॉन पोलर के पास में बेटा permanent dipole moment not present, और यहाँ पर क्या है बेटा permanent dipole moment is present. तो ये वाली बात अपने को जब पता लग जाती है तो सब हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं आती। देख, in some molecules centers of negative charges and positive charges do not coincide, therefore they have permanent electric dipole moment even in the absence of electric field. ऐसों को हम लोग पोलर मॉलिक्यूल्स बोलते हैं, ठीक है। बिना किसी Electric Field के लगाए भी हमारे पास में क्या होता है, परमानेंट डाइपोल मोमेंट कुछ चीज़ों के पास में मौजूद होता है, ठीक है। उन्हीं को हमने क्या बोल रखा है बेटा, पोलर मॉलिक्यूल्स जो है वो बोल रखा है। ये वाली बात ध्यान रखें, क्लैरिटी है इसमें, ठीक है। अब बेटा जो डाइपोल है ना, यूनिफॉर्म Electric Field वाली, यूनिफॉर्म एक्सटर्नल फील्ड की बात है, इसको अपन लोग नेक्स्ट लेक्चर के अंदर करेंगे, जिससे कि एक डाइपोल तक की जो कहानी है वो हम लोगों ने कवर कर ली हमारे इस टाइम सेवर के अंदर। आगे जो है वो आपको इसके आगे की कहानी बता दी जाएगी, जिसमें हम लोग शुरुआत करेंगे यूनिफॉर्म एक्सटर्नल फील्ड के साथ में डाइपोल के अंदर जो सारी चीज़ें कैलकुलेट करनी है, ठीक है। डाइपोल का बिहेवियर देखेंगे यूनिफॉर्म एक्सटर्नल फील्ड के अंदर किस तरह का होता है, stable equilibrium, unstable equilibrium and so on. Alright, चलो तो मिलते हैं अगली क्लास में। Thank you.